Hello everyone, welcome to exam quest इस वीडियो के अंदर हम CSIR examination के लिए ethics के syllabus को cover करेंगे Time constraint की वजए से वीडियो जितना हो सकेगा उतना short बनाने की कोशिश रहेगी Explanation से ज़्यादा focus इस बात पर है कि कम से कम समय के अंदर जा से ज़्यादा चीज़ों को cover कर पाएं ठीक है चली चालू करते हैं Ethics क्या होता है? Ethics, ethics का मतलब होता है study of what is right and what is wrong क्या सही है, क्या गलत है उसकी पढ़ाई को ethics कहा जाता है Ethics के origin की बात की जाए तो ये philosophy subject में से ही निकला है ethics का subject Philosophy बात करती है कि आप हर एक चीज़ को question करो जब आप चीज़ों को question करते हो तो आप उस चीज़ों को जादा अच्छे से समझ पाते हो अच्छे से understanding develop होती है तो philosophy के अंदर ही एक branch होती है जिसको moral philosophy कहा जाता है इस moral philosophy को ही आप ethics का father या फिर mother कह सकते हैं क्योंकि moral philosophy ही ethics के साथ जुड़ी हुई है एक बारी evolution का overview ले ले लेते हैं फिर इसके अंदर कुछ चीज़ें जनको detail में करना है उन चीज़ों को देखते चलेंगे अगर हम starting देखें ethics की तो ethics की starting होती है Athens के अंदर Athens के अंदर आपके think कर आते हैं Socrates फिर Socrates के शिश्या आते हैं Plato फिर Plato के शिश्या आते हैं Aristotle अगर Eastern countries की बूली जाए तो Confucianism यहाँ पे निकलता है जो कि ethics के बारे में बात करती है Confucianism यहाँ पे moral virtues के बारे में बात की जाएगी ऐसे actions लिये जाएं ताकि society के अंदर harmony बनी रहे, filial piety की बात की जाएगी अगर religion की बात की जाए तो judaism हो गया Christian हो गया तो judaism और Christian tradition के अंदर भी ethics के tenents है इसलाम में कुरान और हादित हो गया अगर Hinduism की बात की जाए तो वेदाज, उपनिशर्द, भगवद गीता इन सब के अंदर ethics की बात की गई है भगवद गीता के अंदर एक term use की जाती है निशकाम कर्म यानि की selfless service selfless service का मतलब होता है कि जब आप कोई काम कर रहे हो ये मत देखो कि इस काम से आपको कुछ benefit होगा या नहीं आप काम सिरफ इसले कर रहे हो क्योंकि वो आपकी duty है निशकाम कर्म का जो tenant है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा भगवद गीता के अंदर medieval time period के अंदर Thomas Aquinas ने कुछ theory दी थी Thomas Aquinas ने human action को भी define किया था जिसको हम आगे देखेंगे अगर आप syllabus को ध्यान से देखेंगे तो syllabus आपको कहता है ethics in human action तो ethics की जो सही study स्टार्ट होगी वो आपके Thomas Aquinas से आप देखेंगे Thomas Aquinas के बाद Erasmus ने humanism के बारे में बात की Erasmus ने इंसानों के उपर focus करना चालू किया कि इंसानों की dignity को हमेशा respect करना है इंसानों के reason यानि की thinking ability को respect करना है और हर इंसान की अपनी एक moral responsibility होती है इन सारी चीज़ों के बारे में Erasmus बात करते है फिर उसके बाद modern thinkers की बात की जाए तो वहाँ पर John Locke, Emmanuel Kant, Jeremy Bentham और John Stuart Mill इन्होंने कुछ-कुछ theories develop की थी जैसे की utilitarianism ये सब हम आगे देखेंगे फिर John Paul Sartre और Albert Camus ने existentialism के बारे में बात की John Rawls ने justice के उपर बहुत जादा discuss किया justice का मतब होता है नयाय तो नयाय से जुड़ी हुई चीज़े John Rawls ने दी थी John Rawls के जो concept है उसके अंदर हम पढ़ते है एक तो theory of justice, दूसरा पढ़ते है whale of ignorance, ठीक है तो इनके दो steps है उन दो steps को हम देखेंगे ठीक है फिर ethics के अंदर आते हैं कुछ applied ethics के पार्ट applied ethics के अंदर आपका क्या जाएगा जैसे की environmental ethics environment से deal करते हुए आपको किन-किन ethical principles को follow करना होता है इसको environmental ethics कहते है अब यह जो applied ethics है यह बहुत बड़ी branch है इसके अंदर आपको हो सकता है कि कोई term दे दी जाए और उस term से जुड़ा हुआ आपको meaning बूचा जाए तो आपको जादा घबराना नहीं है applied ethics किसी भी field में हो सकती है जैसे कि environmental ethics की बात हो रही है अगर आपकी activity pollution create कर रही है तो वो environmental ethics के against जा रही है अगर greenhouse gases की emission increase हो रही है तो वो environmental ethics के against जा रही है similarly अगर international relation में ethics की बात की जाए तो IR के क्या ethics हो जाएंगे international relation के कि आपको पूरे देश के अंदर नहीं पूरी दुनिया के अंदर वर्ल्ड के अंदर आपको peace and shore करना है international treaties को agreements को respect करना है अगर आपने उन्हें sign किया है तो आपकी obligation है उनको follow करने की आपके अगर कोई dispute हो जाए तो war का साहरा नहीं लेना आपको arbitration करनी है आपको दूसरों की territory की respect करनी है ये सारे के सारे आपके international relation के ethics हो जाएंगे तो ये सब रटने की ज़रूत नहीं है common understanding ये options देखके आपको इसका answer करना होगा ठीक है पोस्ट modernism क्या होता है आपके traditional जो ethical framework है उसके अंदर कुछ challenges थे उन challenges को उभरते हुए आज की date में contemporary time period मेर किस तरह के ethics आपको देखने को मिलते हैं ठीक है digital ethics क्या हो जाएगा कि आज जब हमारी पूरी दुनिया digital devices को use कर रही है तो इस टाइम पर data privacy कैसी होनी चाहिए artificial intelligence अगर जैसे अभी आपने देखा था रश्मी का मंदाना की एक वीडियो doctor करके fake video को circulate किया गया artificial intelligence की मदद से obscene scenes जो थे उस वीडियो के अंदर add किये गए तो ये सारे के सारे ethics के against जाते हैं आप technology को use कर रहे हैं किसी के उपर spy करने के लिए तो ये भी unethical हो जाएगा तो digital ethics इन चीज़ों की बात करती है ठीक है applied ethics के ही हिस्से हैं ये तो चलिए अब चालू करते हैं Athens के अंदर सबसे हर एक चीज़ के ऊपर इंसानों को conversation करनी चाहिए खुद से conversation करो दूसरों के साथ conversation करो ताकि आप चीज़ों को अच्छे से समझ पाओ ठीक है जब आप लोगों से conversation करते हो खुद से conversation करते हो तो आप खुद को अच्छे से समझ पाते हो self discovery होती है और आपकी critical thinking stimulate होती है आप चीज़ों को एक critical तरीके से देखने लग जाते हो तोकलेटिस यह मानते थे कि हर एक इंसान के अंदर moral knowledge moral knowledge हमेशा से मौजूद होती है moral knowledge innate होती है inherent होती है लेकिन क्योंकि लोग dialectic method में involved नहीं होते लोग conversation में engage नहीं करते इसलिए वो इस Moral knowledge को सही से समझ नहीं पाते और जिस चीज़ को आप समझ नहीं पाते उस चीज़ के basis पर आप action नहीं ले पाते तो सौकरेटिस कहते थे कि सारी की सारी moral knowledge हर एक इंसान के पास है लेकिन लेकिन इंसान उस moral knowledge को तब समझ पाएगा जब वो dialectic method, Socratic method या फिर conversations के अंदर engage करेगा according to Socrates अगर इंसानों को पता है कि क्या चीज सही है तो वो सही action ही लेंगे अगर कोई इंसान wrong action ले रहा है अगर किसी इंसान का कोई action गलत है तो वो सिरफ उसकी ignorance की वज़य से होता है उसने dialectic method में engage नहीं किया, उसने conversation नहीं कि इसलिए वो अपने moral knowledge को सही से समझ नहीं पाया Socrates ये कहते है कि knowledge अपने आप में एक virtue है, virtue का मतलब होता है desirable qualities which a person should have कि कौन-कौन सी quality, कौन-कौन से values उस एक इंसान के पास होने चाहिए ठीक है, तो knowledge को उन्होंने एक virtue की तरह देखा, उन्होंने कहा कि virtue knowledge है और अगर कोई इंसान कुछ भी गलत काम करेगा तो वो ignorance की वज़य से करता है Socrates ने politics के अंदर भी कुछ opinion दी थी, वो democracy को लेके बहुत critical थे, Athens के अंदर जो democracy follow होती थी, उसको लेके Socrates ने कहा कि democracy हमेशा majority की बात मानती है, majority ने जो कह दिया वो हो जाता है, तो ऐसे में minorities, कई बारी minorities के जो rights है minorities के साथ कुछ गलत चीज़े हो जाते हैं, उनके rights exploit हो जाते हैं तो इसी लिए Socrates फैसला होगा, तो कई बारी majority unwise decision भी ले ले लेते हैं और वो सिरफ अपने बारे में सोचते हैं वो minority view को जाधा importance नहीं देते, ठीक है, तो Socrates ने democracy को भी criticize किया था अब देके, Socrates को execute कर दिया गया मार दिया गया, तो उनके जो शिश्य थे प्लाटो, प्लाटो भी democracy को criticize करेंगे, ठीक है प्लाटो भी democracy को criticize करने वाले हैं तो Socrates की summary अगर देखी जाए कहां से question आएंगे Socrates को western philosophy का father कहा जाता था, क्योंकि उन्होंने ही पहली बार ethics के उपर, ethics के principles के उपर discuss करना चालू किया, Socrates क्या है, जिसके अंदर students अपनी understanding को develop करने के लिए चीजों को question करते हैं, dialectic method में involved होते हैं, यानि की conversation करते हैं Socrates ने virtue ethics की बात की, virtue का मतलब होता है, अच्छी quality, desirable values, तो उन्होंने knowledge को भी एक virtue बोला है, और Socrates कहते हैं कि जिन लोगों के पास जादा virtue होते हैं, वो जादा खुश रहते हैं, उन्होंने unity of virtue की बात की, unity of virtue का मतलब होता है, कि जितने भी अच्छी qualities हैं, वो हर एक इंसान के पास होती हैं, लेकिन समझोगे कैसे, जब आप Socratic method या फिर dialectic method के अंदर engage करोगे, उन्होंने ethical intellectualism की बात की उनके हिसाब से, अगर आपको ethics की अच्छी knowledge चाहिए, तो आपको reasoning develop करनी पड़ेगी, reasoning का मतलब है चीजों को question करो, dialectic method में, या फिर Socratic method में engage करके लोगों के साथ conversation करो तब आपको पता चलेगा कि reasoning क्या होती है, उनकी एक famous quote आप यहाँ पर याद रख सकते है, the only true wisdom is in knowing you know nothing, ठीक है, जब आप यह मान के मैठोगे कि आपको कुछ नहीं पता तो आप उस चीज को समझने के लिए question करोगे कि यह चीज क्या है, यह चीज क्यों हो रही है, यह चीज कैसे हो रही है true knowledge exists in knowing that you know nothing, यानि कि मदव ही same यह शहाद दो बारी copy हो गया, ठीक है फिर उसके बाद Plato की बात करते है, Plato Socrates के ही student थे, उन्होंने क्या का, उन्होंने का कि देखो अभी तक दुनिया के अंदर लोग, जातर material forms के उपर ही focus करते हैं, physical objects के उपर focus करते हैं, physical objects exist करते हैं, हमें दिखाई देते हैं, इसलिए इनके बारे में सोचना आसान होता है, लेकिन लेकिन, Plato ने कहा कि ideas जो होते हैं ideas दिखाई नहीं देतें, वो non material form के अंदर exist करते हैं और यही ideas, यही ideas material world के अंदर सामानों को बनाने के काम आते हैं तो physical objects के हैं, वो imperfect reflection होती है, ideal form की ideal form का मतलब है आपके ideas non material forms, ठीक है इन्होंने doctrine of recollection की बात की, इन्होंने भी Socrates की तरह का कि हर एक इनसान के बाद जो knowledge है, वो knowledge already present होती है, innate है, inherent present है, उसके अंदर ही वो knowledge already है, लेकिन जो इनसान इस knowledge को याद कर लेते हैं उसको समझ लेते हैं, recollect कर लेते हैं देखें, उनके इसाब से बर्थ के साथ ही आपके पास सारी knowledge है ठीक है, लेकिन कुछ इनसान ऐसे होते हैं, जो कि उस knowledge को recollect कर पाते हैं वो recollect कर पाते हैं तो वो सही action लेते रहते हैं तो यह doctrine of recollection किसने दी है question आ सकता है वो आपके Plato ने दी थी Plato ने politics में इन्होंने भी democracy को वो किया criticize किया इन्होंने कहा कि politics में जो इंसान rule करे वो एक philosopher king होना चाहिए philosopher king का मतलब होता है कि जो ruler है वो wise होना चाहिए ऐसा इंसान जिसको knowledge है जिसको ये पता है कि कौन-कौन सी चीज़े virtuous है ठीक है तो जिस इंसान को virtues की knowledge है उसी को rule करना चाहिए और Plato ने एक ideal state की बात कही थी उस ideal state के अंदर इन्होंने तीन लेवल बोले थे जिसके अंदर ruler वो चाहते थे philosophical king हो ठीक है तो wise ruler जो की knowledge और virtue के साथ लोगों को गवन करता है उन्होंने एक ideal state को envision किया था और ये ideal state एक hierarchical structure में होगा जिसके top पर philosopher king होता है ठीक है अब इन्होंने एक राज्य किस तरह से गवनो उसके लिए एक hierarchical stage बता दी तीन levels बता दीए तीन levels में सबसे top पर इन्होंने philosopher king की बात कही थी तो plato ने ये काता कि जो मैं तीन level बनता रहा हूँ वो इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हर एक human की जो soul होते हो soul के तीन पार्ट होते है एक होता है reason reason का मत्वब होता है समझ समझ दूसरा होता है spirit spirit और तीसरा appetite appetite ठीक है तो reason, spirit और appetite इन तीनों चीज़ों को human soul fulfill करना चाहती है और इसलिए जो society है वो भी इन तीन level पर ही divide होनी चाहिए तो इनोंने society के अंदर जो administration होता है उस administration को तीन पार्ट में डिवाइड किया reason, spirit और appetite इनोंने कहा reason से समझ से, सोच से एक philosopher king rule करना चाहिए यानि कि ruling class को नोगी philosopher king जिन लोगों की spirit बहुत हाई होती है जो शीले लोग होते है वो military के अंदर जाएंगे जिनकी appetite बहुत हाई होती है appetite बहुत हाई का मतलब है कि हमें और भी करना है life के अंदर और पैसा कमाना है तो वो economics के अंदर जाते है तो ideal state ये question आ सकता है कि plateau की ideal state की तीन classes कों से है ruling class, military class, economic class ruling class में philosopher king होंगे जो की reason से rule करते है spirit, military के साथ associated है and appetite, economy के साथ associated है ये तीनों चीज़े हर इंसान की soul में present होती है किसी में reason जाद है किसी में spirit, किसी में appetite ठीक है तो plateau कौन थे ये disciple थे Socrates के इन्होंने Socrates की death के बाद अपनी theory develop करने चालो की ये भी virtues के बारे में बात करेंगे Socrates ने भी virtues की बात की थी Socrates के according virtue क्या है Socrates के according knowledge is virtue knowledge is virtue जितनी आपके पास जादा knowledge है उतने अच्छे आपके action हो जाएंगे और Plato ने क्या कहा Plato ने कहा कि चार cardinal virtues होते हैं चार ऐसे virtues हैं जो की हर जगा follow किये जाते हैं और ये चार virtues हैं Prudence Prudence का मतलब होता है wisdom दूसरी temperance अपने emotions पे control करना Courage and justice Justice का मतलब नहाए तो ये जो चार virtues हैं ये चार virtues भी आपसे पूछे जा सकते हैं तो Plato में cardinal virtues और ideal state ये आप याद रखेंगे ठीक है जो की reason से rule करेगा ठीक है democracy को negatively देखा Plato ने भी क्योंकि Socrates को democracy के अंदर ही मार दिया गया था Virtues की बात की जाए तो virtue जिस भी इंसान के पास virtues होते हैं अच्छी quality होती हैं तो वो अपने इन चारो human soul की जो तीन चीज़े हैं reason, spirit और appetite इनके बीच में harmony maintain करके रख सकता है जिस भी इंसान जो भी इंसान virtuous होगा अच्छी values जिसके पास होगी वो reason, spirit और appetite के बीच में harmony maintain करके रखेगा Plato ने just और unjust life के बारे में क्या बोला just life just life अपनी inner harmony की वज़े से खुश होती है inner harmony between reason, spirit and appetite ठीक है और यह अपनी inner harmony को maintain करके रखती है with reason इनकी famous quote की बात की जाए तो states are as the man they grow out of human characters knowledge becomes evil if the aim be not virtuous ठीक है knowledge evil तब बन जाती है जब इनसान का aim होता है कि मुझे virtuous रहना ही नहीं है तो उसकी knowledge अपने अपी evil हो जाएगी इसके बारे में अभी हम discuss करते हैं फिर उसके बाद आते हैं Aristotle के उपर Aristotle Plato के student थे तो Socrates के बाद Plato Plato के बाद Aristotle स्पास है आप याद रख सकते हैं ठीक है Aristotle ने हाईलो मॉर्फिजम की बात की थी हाईलो मॉर्फिजम के अंदर Aristotle ने Plato की जो थियोरी थी ideal form की उपर देखा था ना ideal form ideal form क्या होगा जिसके अंदर एक ruling class है एक आपकी military है और एक आपकी economic class है ruling class reason से rule करती है military spirit से rule करती है और जो economic class है वो appetite से rule करती है जिस भी इंसान के पास वर्ची होंगे वो इन तीनों के बीच में harmony maintain करके रखेगा harmony maintain करके रखता है ठीक है ये बात बुली थी प्लाटो ने तो Aristotle ने प्लाटो की ये जो theory of forms थी इस theory of forms को reject कर दिया और Aristotle ने अपनी theory दी और उस theory को नाम दिया गया hyalomorphism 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 के अंदर वो कहते हैं कि दुनिया के अंदर जितनी भी चीज़ें जो भी material world है जो भी material world है वो matter और form से मिलके बना हुआ है ठीक है और अगर आप इस world को ये जो material world है इस material world को आप अगर अच्छे से observe करोगे अब चीजों को experience करोगे तो आपके पास knowledge आ जाएगी ठीक है तो ये भी knowledge acquire करने की ही बात कह रहे है Socrates और Plato ने कहा कि knowledge तो inherent है Plato कहते हैं कि उसको recollect करने की ज़रू होता है Socrates कहते हैं कि Socrates कहते हैं कि Socrates method में involved करो dialectic method में involved करो और उससे तुम उस knowledge को अच्छे से समझ पाओगे good और bad की understanding develop होगी इन्होंने कहा कि आप observe करो experience करो उससे आपको knowledge मिलेगी और यह observation और experience आप कैसे कर सकते हो आप अपने sensory perception से जो आपके senses हैं आप उनसे कर सकते हो सुनो सुनो बोलो इन सारी चीजों से आप knowledge को acquire कर सकते हो ethics की बात की जाए तो Aristotle ने भी virtue ethics की बात की थी लेकिन Aristotle का जो virtue ethics था वो moral virtues को develop करने के उपर था की इनसानों को यह काम कर ऐसी कोशिश करनी चाहिए कि वो अच्छी जो desirable values हैं जो moral values हैं उनको अपने अंदर develop कर पाए और develop करने के लिए Aristotle कहते थे कि आपको कोई भी extreme कोई भी extreme चीज नहीं करनी है तो जैसे बुद्धिजम के अंदर middle path को follow करने की बात कही जाती है वही middle path को follow करने की बात Aristotle ने भी कही थी कि आप ना तो extreme में ना तो आप इस तरफ extreme में कोई काम करो ना ही इस तरफ extreme में काम करो आपको middle path follow करना है जिसको golden mean कहा गया golden mean ठीक है तो Aristotle के लिए आपको ये term आपको याद रखनी होगी politics के अगर बात कीज़े तो politics के अंदर इन्होंने कहा था कि देश के अंदर democracy और oligarchy इनका एक combination होना चाहिए ठीक है जब democracy और oligarchy middle class के लिए काम करेगी तो अपने आप देश के अंदर political stability बनी रहेगी तो यह कुछ चीजे हैं कुछ टाम से जहां से आपके questions आ सकते हैं बहुत ज़ादा explanation पर नहीं जा रहा हूँ सिरफ रटते चलिए इन चीज़ों को ठीक है तो इन्होंने Aristotle ने क्या का democracy और oligarchy इनका एक combination होना चाहिए और middle class को importance देनी चाहिए ताकि political stability बनी रहे summary की अगर बात की जाए तो यह plateau के student थे इन्होंने Alexander the Great को समझाया था ठीक है तो Alexander the Great को समझाया था Alexander the Great को यह बोला था कि किसी भी इनसान का जो ultimate happiness है किसी भी इनसान को ultimate happiness तम मिलेगी जब वो अपने पूरे potential को पूरे potential को realize कर लेगा एक इनसान को पता है कि मैं जीवन में बहुत अच्छा कर सकता हूँ लेकिन वो उतनी चीज़े अचीव नहीं कर पा रहा तो जब इनसान अपने potential को अचीव करने के लिए अपने आपको develop करता जाएगा तो वो automatically सबसे बड़ी happiness तक पहुँच जाएगा ठीक है तो अरिस्टोटल के according happiness क्या है happiness है intellectual contemplation ठीक है यानि कि आप चीज़ों को सोचो उनके उपर discuss करो और फिर अपने पूरे potential को full potential को realize करो इन्होंने virtue ethics की बात की golden mean की बात की golden mean का मतलब है two extremes को avoid करना नहीं आप सारे के सारे vices अपने अंदर लेके आ जाओ नहीं आप सारे के सारे virtues को अपने अंदर लेके आ जाओ ठीक है extremes में नहीं जाना है आपको अच्छा एरिस्टोटल की एक खास बात क्या थी एरिस्टोटल ने कहा था कि आपको golden mean follow करना है golden mean follow करना है ठीक है आपको अच्छे काम करने है वर्चियूज डैवलप करने है जहाँ से जादा लेकिन वर्चियूज को dैवलप कैसे किया जाएगा हैबिट से किया जाएगा ठीक है आपने एक दिन अच्छा काम कर दिया इसका मतलब यह नहीं कि आप आपके अंदर वो virtue आ चुका है आपको वो अच्छा काम हर भारी करना है लगातार करना है जब आपको habit पड़ जाएगी अच्छे कामों को करने की तब आप वर्चू असाद मी बनोगे तो इसलिए habit के उपर Aristotle का बहुत जादा focus था ठीक है फैमली को Aristotle कहते थे कि फैमली एक natural institution है फैमली एक starting point है moral life का और हर देश का जो foundation है वो family से ही बनता है फैमली पहला agent होता है जो कि बच्चे को समझाता है कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है slavery के उपर उनका controversial view था उन्होंने कहा था कि जो slaves होते हैं उन्होंने दी थी ठीक है एक बारी उनकी आप वो देख सकते है all men by nature desire knowledge हर एक इंसान knowledge चाहता है which is very true at his best man is the noblest of all animals separated from law and justice he is the worst ठीक है कि अगर इंसान को law और justice से अलग कर दिया जाए तो वो इंसान बहुत ही गलत काम कर सकता है लेकिन अगर law and justice के अंडर रह के इंसान काम करता है तो वो सबसे noble animal होता है अब कुछ और ठीक कर सें जिनके हम एक काम करते हैं एक term मैं पहले आपको बताता हूँ फिर उसके बाद आगे चलेंगे term है summum bonum summum bonum का मतलब होता है ultimate what is ultimate good supreme good क्या है उसको summum bonum क्याते है ये एक latin term है बाइचांसा अगर इसके उपर कोई one liner आ जा है तो उसके लिए आपको यहाँ पर बताया है ये जो table है ये table आप एक बार ही खुद देखेंगे इस table की details को मैं आपको बता देता हूँ सारी सेम चीज़े table में लिखी हैं बस short में लिखी हुई है ताकि आप revise आसानी से कर पाऊ इसलिए मैं ऐसे दे रहा हूँ सबसे पहले Thomas Aquinas की बात करते है Thomas Aquinas जैसे ही Thomas Aquinas नाम आप सुनते है वैसे ही natural law theory और virtue ethics आपके mind के अंदर आ जाना चाहिए ये दो चीज़े हैं जिनके बारे में इन्होंने बहुत डिसकस किया था natural law theory क्या कहती है natural law theory ये कहती है कि कोई भी इंसान एक natural world में रहता है इस natural world में हर एक इंसान के अपने कुछ अधिकार होते है ठीक है चार घंटे तक मैं metro के अंदर ट्रैवल कर रहा हूं तीन घंटे तक मैं ट्रैवल कर रहा हूं लेकिन वहाँ पर रूल बना हुए मैं खा नहीं सकता तो ये मेरे natural law के against जा रहा है तो natural law को follow करना बड़ा मुश्किल हो जाता है तो एक्विनास ने ये कहा था कि जितने भी ethical principles हैं वो इंसान की reason से develop होते हैं और जो इंसान का natural world है जब इंसान उस natural world को observe करता है तो उससे वो ethical principles बना सकता है basically ethical principles हैं कि ऐसी कौन सी चीजे हैं जो की सही है और कौन सी चीजे हैं जो की गलत है तो आप अपने natural world को observe करो ठीक है फिर उसको question करो अपनी reasoning के according और फिर उससे आप ethical principles को derive करो तो आपको पता चल जाएगा क्या सही है और क्या गलत है natural world के against जाओगे तो वो चीज follow करनी बड़ी मुश्किल हो जाती है Thomas Aquinas ने कहा था कि ये natural world को observe करके अपनी reason को use करके जो ethical principles बनाए जाएंगे वो universal होंगे जिससे human behavior flourishment की तरफ चलता जाएगा ठीक है virtue ethics के बारे में उन्होंने ये कहा कि हर एक इंसान को good habits यानि की virtues desirable values जो होती है good habits को cultivate करना चाहिए अपने आपको ऐसे develop करना चाहिए कि उसके अंदर अच्छी values आती जाए अच्छी values क्या होती है courage, justice, temperance और जब courage, justice, temperance जैसी अच्छी values होंगी तो हर एक इंसान moral action लेगा गलत action नहीं लेगा teleological ethics ये भी आप Thomas Aquinas के साथ associated मान सकते हो पर इसके बारे में अभी हम आगे भी पढ़ेंगे देखे, Thomas Aquinas ने क्या का Thomas Aquinas ने एक term दी यूडे, monia ठीक है, किसने दी थी Thomas Aquinas Thomas Aquinas ने का था कि हर एक इंसान का end goal है जीवन में happy रहना, ठीक है happiness हर एक इंसान का end goal होता है ठीक है तो अगर किसी इंसान ने कोई action लिया है, इस action से उसकी happiness कम हो रही है, तो ये action गलत है, wrong है और अगर happiness increase हो रही है, तो वो happiness अच्छी है, बेसिकली आपके action का जो consequence है वो इसके अंदर दिखा जाता है, तो जो teleological ethics है Thomas Aquinas की teleological ethics, focus करती है intentions के उपर, कि आप जो भी action ले रहे हो, उस action के पीछे आपका intention क्या था, ठीक है अगर आप उस action से ultimate happiness या फिर eudemonia की state में पहुँच रहे हो तो वो आपका action सही है, ठीक है तो intention की बात की गई, consequence की बात की गई, अब Thomas Aquinas का एक important aspect आता है, human action का human action के अंदर Thomas Aquinas ने कहा कि तीन चीजे मौजूद होनी चाहिए, देखिए एक बच्चा भी बहुत सारे action लेता है कई बारी बच्चा आपको काट लेता है ठीक है, कई बारी बच्चा आपको काट लेता है तो आप ये कहेंगे कि बच्चा बड़ा evil है या फिर बच्चे के अंदर तो बिलकुल भी ethical principles पर क्या वो जानके ये काम करना चारे थे वो जानके उनकी intention नहीं थी ये काम करने की तो इसलिए हर एक action को हर एक action को judge करने से पहले आपको ये देखना होगा कि क्या वो action human action है या नहीं हर एक action human action नहीं होता human action बनने के लिए जो इंसान action ले रहा है उसके पास knowledge होनी चाहिए यानि कि अगर मुझे कोई action लेना है तो ये action मेरा decision है, मेरे पास धेर सारी choices थी, मैंने अपनी knowledge को use करके ये वाला action लिया ठीक है, तो जब कोई इंसान knowledge use करके किसी action को deliberately choose करता है, तो पहला जो criteria है human action का वो fulfill हो जाता है दूसरा, voluntariness voluntariness का मतलब ये है कि अगर कोई इंसान action ले रहा है लेकिन वो action freely नहीं ले पा रहा उसको किसी ने force किया, जैसे कि मेरे सर पे किसी ने बंदूक लगा कि ये बोल दिया, कि तू जाके bank लूटा, और मैं अपनी मौत के डर में bank लूट के आ गया, तो मेरे action को human action नहीं कहा जाएगा, human action बनने के लिए action free होना चाहिए मेरी खुद की will से originate होना चाहिए, अगर कोई external force या फिर कोई coercion मुझसे कोई action करा रही है, तो वो action human action नहीं होगा, ठीक है और तीसरा उन्होंने का free will free will का मतलब यह है कि मेरी आजादी होनी चाहिए कि मैं उस action को करूँ या ना करूँ, मेरे पास choice होनी चाहिए ठीक है, जब मेरे पास choice होगी तो मैं उस action की moral responsibility ले सकता हूँ तो Thomas Aquinas ने कहा कि आप किसी भी action को सही या गलत सही या गलत तब ही मानोगे जब वो action human action है ठीक है, human action की तीन quality बता दी कि action से पहले knowledge होनी चाहिए कि मैं क्या कर रहा हूँ दूसरा, voluntaryness होनी चाहिए कि मेरे को कोई दबाब दे के काम नहीं करा रहा है और तीसरा, मेरी free will होनी चाहिए कि मैं जान के खुद वो काम करना चाहता हूँ ठीक है, तो ही वो action human action कराया जाएगा अब इस human action के पीछे अगर intention या फिर consequence गलत होता है इस action का तो फिर वो action गलत जज किया जाएगा ठीक है, intention या consequence के basis पर human action को जज किया जाता है ठीक है, Aquinas ने तीन चीज़े और लिखी थी, सिरफ इनके नाम आप याद रखेंगे, Thomas Aquinas ने सम्मा थियोलोजिका लिखी निकोमेशियन एथिक्स लिखी और कंटेंपरेरी वर्चिव एथिक्स लिखी ठीक है, ये सिरफ उनके काम का वो एक तरह से लिस्ट है ठीक है ये Thomas Aquinas ने का था क्या क्या याद रखेंगे Thomas Aquinas का Natural Law Theory दूसरा Virtue Ethics के बारे में इन्होंने का Teleological Ethics के बारे में का कि Intention सही होनी चाहिए फिर इन्होंने Human Action के तीन Principles बताए, Knowledge, Voluntariness and Free Will अगर कोई एक्षन इन तीन में से कोई एक भी चीज किसी एक्षन में नहीं है तो उस एक्षन को Human Action नहीं बोल सकते जैसे कि एक बच्चे का एक्षन बच्चे को Knowledge ही नहीं होती या फिर Mentally Ill Patient या फिर अगर किसी इनसान को डरा धमका के कोई काम कराया जा रहा है तो वो Human Action नहीं है और आप उस एक्षन के उसको सही है या गलत है इस चीज को आप जैजिन नहीं कर सकते तब या आप देखेंगे कि अगर कोई बच्चा कोई Minor है Minor अगर कोई Crime करता है तो हमारे Laws के अंदर उसको कम Punishment मिलती है वहीं पर अगर कोई Adult Crime करता है तो उसको जादा Punishment मिलती है क्योंकि यह माना जाता है कि Adult जो भी Action लेगा वो Human Action है Child Human Action नहीं ले पारा अब Erasmus की बात कर लेते हैं Erasmus ने Individual Conscience के बारे में बात कई Erasmus Humanism की बात करते हैं Human Dignity की बात करते हैं तो यह कहते हैं कि Individual हर एक Individual का अपना Reason है अपने सोचने की तरीका होता है उसकी अपनी एक Conscience है अंतर आत्मा है जिसके बेसिस पर वो Moral Decisions लेता है ठीक है इन्होंने इंसान के उपर जादा फोकस करना चालू किया कि इंसान की Reason और Conscience उसे Moral Action दिलवाती है इन्होंने Practical Ethics के बारे में बात की कि जो Real World Issues होते हैं उसके अंदर किस तरह के Ethics होते हैं इसके अंदर आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है ठीक है इन्होंने Criticize किया कि जब Political Authorities या Religious Authorities कोई Pronunciation देती है कोई Pronunciation देती है लोग उसको Follow करने लगेंगे तो इसलिए वो इसको Criticize करते थे वो क्या कहते थे वो कहते थे आप Priority दो Individual Conscience को हर एक इंसान जब Action करने जाता है तो उसकी खुद की जो Consciousness होती है ठीक है उसकी जो अंतर आत्मा होती है वो उसको खुद बताता है ये काम मत कर ये गलत है तो Erasmus ने उसको ज़ादा Focus करने की बात कही है ठीक है इनकी अगर Books की बात की जाए तो इनकी Books है The Praise of Folly विच इसाटायर on Human Vices जो Vices का मतलब होता है Bad Habits या फिर Undesirable Values दूसरी बुक इनों लिखिया Handbook of a Christian Soldier ठीक है और तीसरी बुक नों लिखिया Secondary Scholarship on Erasmus Ethical Thought and Context तो अभी तक हमने Socrates, Plato, Aristotle किया फिर उसके बाद हमने Thomas, Aquinas किया Thomas, Aquinas और फिर उसके बाद हमने इनको कवर किया है ठीक है Erasmus को कवर किया है ठीक है अब हम देख रहे है John Locke John Locke ने भी Natural Theory के बारे में ही बात की Natural Theory के बारे में और किसने बात की थी? Thomas, Aquinas ने तो John Locke भी Natural Law Theory की बात करेंगे ठीक है वो क्या कहते है जो हमारा Natural World है हमारे Natural World में Already कुछ Principles Exist करते हैं और हमें Natural World के उन Principles के According ही काम करना चाहिए Thomas, Aquinas भी तो यही कह रहे थे कि Natural World को आप Observe करो और फिर उसके बाद Natural World को Observe करने के बाद आप Ethical Principles बनाओ लगबग सेम चीज़ John Locke कह रहे है ठीक है? कि दुनिया के अंदर वो Believe करते थे कि दुनिया के अंदर Universal Moral Principles Already Exist करते हैं और हम अपने Reason से अपनी सोच से अपने Experience से उन Universal Moral Principles को Recognize कर सकते हैं जब आप Universal Moral Principles को Recognize करोगे तो Individual का भी Well-Being होगा और Society में भी Harmony रहेगी ठीक है? तो Natural Law के लिए Thomas Aquinas और John Locke याद रखना है John Locke की जो उससे भी Important Theory थी वो थी Social Contract Theory Social Contract Theory का ये मतलब है कि एक समाज के अंदर एक तरफ आपकी सरकार है जिसको State कह देते हैं दूसी तरफ citizens हैं तो citizens क्यों सरकार की बात मान रहे हैं? citizens क्यों ये कह रहे हैं कि सरकार जो कानून बनाएगी हम उन कानूनों को Follow करेंगे citizens ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बदले में सरकार उनको कुछ दे रही है तो Social Contract Theory ये कहती है कि इंडिविजुल्स अपनी रजामंदी देते हैं कि हम गवन होंगे ताकि उनका benefit हो सके इसके अंदर citizens अपने कुछ अधिकारों को give up कर देते हैं वो laws को follow करने की बात कहते हैं वो कहते हैं कि हम जो भी state बोलेगी हम state के directions को follow करेंगे बदले में state हमें क्या देगा बदले में state हमें कुछ अधिकार देगा state हमें protection देगा state ensure करेगा कि society के अंदर नयाय है justice है ठीक है देखिए अगर सरकारें नहीं होंगी state administration नहीं होगा तो उस case के अंदर कोई भी civilization सही से काम नहीं कर पाएगी chaos हो जाएगा पूरी की पूरी society के अंदर और इस chaos में हर एक individual एक दूसरे को मारने पीठने लग जाएगा किसी का भी भला नहीं होगा तो इसलिए जब societies बनने लगी तो ये social contract theory निकल के आती है जिसमें ये कहा जाता है कि citizens सरकार को power दे दे कि सरकार जो बोलेंगी उस तरह से citizens रहेंगे ताकि सरकारें जो administration इस chaos को control कर सके एनार की ना बन पाए बदले में सरकारे citizens को कुछ अधिकार देंगी सरकारे ये ensure करेंगी कि justice बना रहे society के अंदर हर एक इनसान की well-being बनी रहे तो citizens ने कुछ give up किया और state बदले में citizens को कुछ दे रहे इसको social contract theory कहा जाता है और ये कहा गया कि देखिए citizens सरकारों के दुआरा बनाये गए laws को follow करेंगे तो ये जो laws हैं ये laws natural law के साथ aligned होने चाहिए अगर सरकारों ने कानून बना दिया जो natural law के against जाता है तो लोग उस कानून को follow नहीं कर पाएंगे जैसे अभी मैंने metro में खाने का example दिया था लोग अभी भी metro में खाना काते हैं वंदो देरिजा रूल कि आप metro के अंदर खाना नहीं खा सकते लेकिन तीन घंटे की जर्निया किसी की diabetes है किसी की sugar low हो रही है किसी का BP low है तो क्या वो खाना नहीं खाएगा वो बिलकुल खाएगा खाना तो natural law के साथ aligned होने चाहिए state के law तो कोई भी law just law तब बनेगा just law का मतलब एक fair कानून ठीक है कोई भी कानून just तब कहला जाएगा जब वो natural law के साथ aligned है और वो लोगों के अधिकारों को protect करता है जान लोक ने individual rights के उपर बहुत ज़ादा emphasis दिया था जैसे कि लोगों के पास fundamental right होना चाहिए life का, liberty का, property का उन्होंने का था कि कुछ rights ऐसे हैं जो कि इंसानों के लिए in alienable है यानि कि आप इन अधिकारों को separate नहीं कर सकते बहुत important है social contact theory जोन लोक की और emphasis on individual rights is very important तो जोन लोक कहते हैं कि कुछ अधिकार inherent होते हैं हर एक इंसान के बर्थ से वो अधिकार उसको मिले हुए है इन अधिकारों को आप उससे separate नहीं कर सकते ठीक है, कोई भी कानून बनाओगे तो वो natural law के साथ aligned होना चाहिए ठीक है, उन्होंने कहा कि जो भी ethical actions हैं, वो यह जो individual के अधिकार हैं, जो कि inalienable हैं, इन अधिकारों को respect करेंगे और समाज में नयाय, justice, fairness ensure करेंगे जान लॉक ने यह कहा कि जो morality होते है what is right and what is wrong morality का भी मतलब वही है morality जो होते है, वो experience और reason से derive की जाती है, कोई भगवान ने ऐसी चीज़े नहीं बोली हुई, जिनको follow करके आप ethical बन जाओगे आपके अपने experience और आपकी अपनी सोच से आप morality को develop कर सकते हो, ठीक है तो divine revelation या फिर intuition को इन्होंने reject किया था, इन्होंने का था जो moral knowledge है, moral knowledge जब कोई इंसान action लेता है तो इस action का कोई consequence होगा society के उपर कुछ impact होगा जब हम अपने action के इन impact को अच्छे से पढ़ते हैं तो उसी experience से, उसी reason से हम समझते हैं कि क्या चीज moral है और क्या चीज immoral है, तो जॉन लॉक ने ethics या फिर moral principles को बनाने के लिए experience की बात कही आपके actions के consequences को आप अपने reason और experience से समझो ठीक है, अगर इनके कामों की बात की जाए, तो जॉन लॉक ने लिखी थी two treatises of government जिसके अंदर वो explore करते हैं natural law को social contract हो और just government को ये आप अच्छे से याद रख लीजेगा जॉन लॉक किया, natural law social contract, just government, emphasis is on individual right and morality which is not coming from a divine source, which is not coming from intuition, but morality which is coming from experience and reason, आपके actions के consequence से आप चीजों को समझो दूसरी जो उन्होंने book लिखी थी उसका नाम था essay concerning human understanding examines the role of experience and reason in knowledge acquisition, knowledge को आप acquire करेंगे कैसे reason और experience को use करके, तीसरी इन्होंने लिखी थी secondary scholarship, जिसके अंदर इन्होंने अलग-अलग चीजों को interpret किया था, ठीक है, सिरफ नाम आपको याद रखना है, अब John Locke इतने जादा inspirational थे, John Locke ने किसकी बात की इन्होंने individual rights की बात करी इन्होंने social contract theory की बात करी, social contract theory basically relationship बता रहा है between state यानि कि administration and citizen citizens क्या give up करेंगे बदले में state citizen को क्या दे रहा है जब इन दोनों के बीच में ये social contract होगा, तभी ये citizen state की बात मानने को तयार होगा, एक example मैं देता हूँ, social contract theory का एक example ये हो सकता है, कि as a citizen मैं agree कर रहा हूँ that I will pay my taxes मैं अपने tax pay करूँगा बदले में मैं चाता हूँ कि state समाज के अंदर justice बनाए वो मुझे अच्छी services दे अब अगर मालीजे मैं state में रह रहा हूँ, मैं अपना tax सही से pay कर रहा हूँ अपने देश के अंदर, लेकिन समाज में justice नहीं है, मैं खुश नहीं हूँ तो ये social contract theory को breach किया जा रहा है, ठीक है, तो ये criticism हम किसी भी government की कर सकते है आज की date में, कि वो social contract theory के against काम कर रही है, क्योंकि वो समाज के अंदर वो चीजे हमें नहीं दे रही, जिसके बदले में हमने ये social contract किया था ठीक है, अब John Locke ने ये जो इतनी सारी चीजे बोली है, बहुत अच्छी अच्छी चीजे बोली, John Locke ने inspire किया Emmanuel Kant को और Mill को और इन दोनों ने भी आगे जाके ethics के अंदर कुछ कुछ काम किये, तो चलिए, पहले आप Emmanuel Kant की बारे में बात कर लेते हैं Emmanuel Kant ने ये जो कुछ terms है जो thinkers के साथ associated है इसलिए मैंने points में वो terms दी है इन terms को आपको read करके जाना है चीजे भले ही आप बहुत अच्छे से ना समझे लेकिन ये terms आपको याद होनी चाहिए Emmanuel Kant की पहली term जो आप याद रखें Kant की वो है categorical imperative categorical imperative ठीक है इसमें Kant कहते हैं कि हर एक इंसान action लेता है और हर action के पीछे कोई ना कोई principle involved होता है तो Kant कहते हैं कि जब भी इंसान कोई action ले रहा है तो उसको ये देखना है कि उसके पीछे जो principle involved है क्या ये principle universal है क्या ये principle हर एक इंसान use कर सकता या ये नहीं कर सकता अगर जो आप action ले रहे हैं उसके पीछे जो principle involved है वो universalizable है यानि कि हर एक इंसान similar situation में same action लेगा तो इसका मदब यह कि आपका action correct है आपका action ethical है इसको categorical imperative कहते हैं ठीक है कहां तक सही है कहां तक गलत है उस debate में आपको पढ़ने की ज़रूत नहीं वो UPSC experience के लिए ठीक है आप सिरफ इतना याद रखिए categorical imperative कांत ने कहा कांत के according वो action लेना है जो की universalizable maxims या फिर principles पर based है ऐसे rules बनाओ जिसको हर एक इंसान follow कर सके similar situation में यानि कि आपने कोई rule बना दिया कि ए situation के अंदर ये action लेना है अगर ये action हर एक इंसान इस situation में ले सकता है तो यानि कि ये action आपने सही बनाया है तो जब इस तरह के rules बनाई जाएंगे तो उससे society में fairness और respect for humanity आएगी अब कांत जो हैं वो deontological ethics से belong करते हैं हमने उपर एक teleological school देखा था teleological school simple भाषा में teleological school ये कहता है कि कोई भी action तब ethical होगा जब उसका consequence सही निकले ठीक है आपने कोई action लिया उससे जो भी consequence निकल रहा है अगर ये consequence अच्छा है तो action right है अगर consequence खराब निकला तो ये action wrong माना जाएगा deontological school कहता है कि आपको consequences की चिंता नहीं करनी है आपको ये देखना है कि आप action क्यों ले रहे हो अगर कोई भी action आप इसले ले रहे थे क्योंकि वो आपकी duty थी वो काम करने की आपकी duty थी तो आपका actions सही है ठीक है तो basically teleological school कहेगा consequence क्या है और deontological school कहेगा कि आप जो action ले रहे थे उसके पीछे आपकी intention क्या थी क्या किसी duty की वज़े से आपने action लिया था अगर हाँ duty की वज़े से लिया था तो फिर वो action एकशन एकदम सही है तो deontological school rules के उपर focus करता है कि जो rules बने हुए हैं आपको उन rules को follow करना है अगर rules आपको x y z action लेने को कह रहे हैं तो आप वो action ले लो आपको ये देखने की जरूरत नहीं है कि इस action से क्या consequence निकलेगा ठीक है जबकि teleological school क्या कहता है कि आपने action ले लिया अगर consequence गलत निकला तो आपका action गलत है ठीक है तो deontological school rules के उपर focus करेगा rules के उपर focus करता है और rules कैसे बनाने rules बनाने categorical imperative को follow करते हुए यानि कि ऐसे rules बनाओ जो कि universalizable हो जो कि हर एक इंसान similar situation में follow कर सके ठीक है तो moral worth किस पर dependent होगी not on consequence ठीक है इसके अंदर apply किया जा सके बिना किसी contradiction के ठीक है और universally apply किया जा सके या फिर किसी rules की वज़े से वो काम बनाया जाए इसके अंदर free will के बारे में कांत ने बोला कि इंसान के पास free will होती है जिससे वो choose कर सकता है कि उसको कौन सा action लेना है और free will वो अपनी exercise करता है अपने reason के basis पर अपनी moral duty के basis पर उसको एक duty दी गई थी उस duty को fulfill करने के लिए उसने action लिया है ठीक है अपनी मर्जी से या फिर किसी external pressure में नहीं लिया duty की वज़े से लिया है तो यहाँ पर rules और duty के उपर focus है ठीक है autonomy के लिए कि लिए का है नहीं रखना तो यह ज़रूर आप याद रखेंगे कि जो deontological school है वो emphasize करता है duty के उपर, rights के उपर और universal principles के उपर universal principles आपके categorical imperative से आते हैं categorical imperative से ठीक है यह भी critical thinking की बात कहेंगे इनकी और अगर किताबों की बात की जाए तो उन्होंने लिखी थी groundwork of the metaphysics of morals दूसरी लिखी थी critique of practical reasons तीसरी लिखी थी secondary scholarship ठीक है Emmanuel Kant की सिरफ आप deontological theory को अच्छे से याद रखेंगे और categorical imperative को आप अच्छे से याद रखेंगे ठीक है फिर Kant के बाते हैं Jeremy Bentham Jeremy Bentham ने एक concept के उपर काम किया उस concept का नाम था Utilitarianism Utilitarianism का मतलब होता है कि एक ऐसी theory जिसमें हम We want happiness of maximum people Maximum happiness Maximum happiness of Greatest Number of people Maximum happiness of greatest number of people यानि कि आपको वो action लेना है जिसमें जादा लोगों को खुशी मेल रही है ठीक है या फिर एक अगर इसके लिए एक case study की जाती है simple सी माल लीजे या चलिए चुड़ी case study में time जाएगा time मिनी जाते सिरफ theory के उपर ही focus करते है Jeremy Bentham Utilitarianism की बात करते है Utilitarianism का simple सी theory है कि आप वो action लोगे जिसमें जादा से जादा लोगों को happiness मिले Maximum happiness of greatest number of people इसको Utilitarianism क्याते है कि जब आप कोई भी आप काम कर रहे है उस काम से या तो आपको pain हो रहा होगा या फिर आपको pleasure मिल रहा होगा आपको ऐसे काम करने है जिसमें maximum number of people को maximum pleasure मिले और maximum number of people का pain जो है वो कम से कम हो पाए इसको hedonistic calculus कहा जाता है Bentham ने कहा कि जो humans हैं वो अपने pleasure को maximize करना चाते हैं और pain को minimize करना चाते हैं दूसरा उन्होंने principle of utility की बात कही थी principle of utility का मतलब है कि कोई भी action morally right action तब कहला जाएगा जब वो greatest happiness लेके आएगा to the greatest number of people यानि की utilitarianism ये Bentham की थियोरी है तीसरा उन्होंने social contact की बात कही थी social contact almost similar आपको देखने को मिलेगा कि individuals अपनी मर्जी से कहते हैं कि हाँ हम state के थुरू govern करने के लिए राजी हैं क्यों क्योंकि जब state हमें गवन करेगा तो हमें happiness मिलेगी ठीक है happiness मिलेगी impartialty की बात की गए इसके अंदर impartialty not very important बस read कर ली जगा यूटिलिटेरियनिजम आपको अच्छे से याद रखना है Jeremy Bentham का बहुत ही important principle है और hedonistic calculus simple साब से पुछा जाएगा hedonistic calculus और utilitarianism के बारे में कौन बात करता है principle of utility के बारे में कौन बात करता है ठीक है तो यह आपको याद रखने है इन्होंने क्या-क्या काम लिखे थे an introduction to the principles of morals and legislation दूसरा utilitarianism ठीक है जॉन स्टुर्ट मिल की है पर वो यह वाली ठीक है additional points के अंदर ठीक है और बाकी चीज़ों का आप ignore कर सकते हैं not very important time मिले तो read कीज़े otherwise ignore अब जॉन स्टुर्ट मिल पे आ जाते हैं और Jeremy Bentham की theory पर based ही जॉन स्टुर्ट मिल ने utilitarianism लिखा था यह वाली book ठीक है जॉन स्टुर्ट मिल ने Jeremy Bentham की utilitarianism theory को और भी जादा develop किया उसको और भी जादा refine किया Jeremy Bentham ने theory दी थी utilitarianism की utilitarianism की ठीक है इसको refine किया John Stuart Mills ने और उन्होंने theory दी refined utilitarianism refined utilitarianism ठीक है inspired लेकिन वो उसी से ही थे तो इसके अंदर वो क्या कहते हैं वो कहते हैं कि आप सिरफ और सिरफ quantity के basis पर happiness को नहीं देख सकते हैं आप सिरफ और सिरफ quantity के basis पर utility को या फिर utilitarianism को calculate नहीं कर सकते हमें higher level के pleasure देखने हैं कुछ चीज़े ऐसी है जो कि हमें जो pleasure देती हैं वो pleasure हमें जादा important feel होता है या फिर मैं एक example देता हूँ मैं middle class आदमी ठीक है मेरे पास अगर 100 रुपे आ गए ठीक है मैं खुश होँगा ये मेरे को pleasure दे रहा है ये मुझे pain नहीं दे रहा लेकिन अगर अगर मैं society के अंदर हमारी prestige improve हो जाए किसी वज़े से तो यहाँ पे इस time पर मेरे को कोई पैसा नहीं मिल रहा लेकिन इस time पर मुझे जो pleasure feel होगा वो pleasure जादा important as compared to the pleasure of getting 100 more rupees ठीक है तो इन्होंने का था कि कुछ pleasure ऐसे होते हैं जो higher level के pleasure होते हैं तो हमें higher level के pleasure को attain करने की कोशिश करनी चाहिए तो higher level के pleasure को इन्होंने intellectual pleasure की बात कही थी ठीक है इन्होंने भी principle of utility की बात की थी which is similar to Bentham's idea लेकिन Bentham के idea में इन्होंने क्या क्या दिया कि pleasure सिरफ और सिरफ quantity पे मत quantity पे मत चेक करो quality भी देखो की कौन सा pleasure जादा important है लोगों को ठीक है जेरिमी Bentham ने hedonistic calculus की बात की थी hedonistic calculus और जो John Stuart मिला है इन्होंने harm principle की बात की थी harm principle क्या कहता है harm principle कहता है कि हर एक इंसान के पास अधिकार है ठीक है अधिकार है चाहे वो कुछ भी बोले चाहे वो वो दूसरों को harm करना चालू कर देते हैं यह harm principle है ठीक है तो यहनोंने क्या का individuals के पास basic liberty है जैसे की freedom of speech and religion ठीक है लेकिन यह वो तब तक exercise करेंगे जब तक की वो दूसरों को harm ना करने लग जाए हेडonistic calculus किसका था चेरेमी Bentham का harm principle किसका है John Stuart Milka दोनों की theory जो है वो काफी हद तक similar आपको देखने को मिलेगी ठीक है इनकी book Utilitarianism Liberty के बारे में इन्होंने बात की थी ठीक है theories of ethics की बात करते हैं already इनके बारे में थोड़ा थोड़ा इनकी वज़े से आपको ये action ले रहे हैं उसको ethical action कहा जाता है तो इसके main propounder थे आपके कांथ जिन्होंने categorical imperative की बात की थी duties की इसके अंदर बात की जाती है perfect duty होती है जो की unconditional duty है और imperfect duty होती है जो की conditions के साथ की जाती है फिर teleological theory या फिर teleological ethics जिसको consequentialism भी कहा जाता है इसके अंदर ये कहा जाता है कि कोई भी action तब ethical होगा जब उसका outcome या फिर उसका consequence अच्छा है outcome या फिर consequence अच्छा है ठीक है अब जो consequential theory है जब हम Jeremy Bentham की बात करते है तो Jeremy Bentham क्या कहा रहे है कि action तब अच्छा है जब वो maximum लोगों को pleasure दे जब वो maximum लोगों को pleasure दे pleasure क्या है pleasure भी एक तरह का consequence है तो Jeremy Bentham भी teleological school से ही belong करते थे तो उनका जो utilitarian calculus hedonistic calculus है या फिर Mills का harm principle है Mills का harm principle भी आपके consequential school से belong करेगा ठीक है virtue ethics की बात करते है virtue ethics कहता है ये ethics कहता है कि इंसानों को focus करना चाहिए कि अपने अंदर desirable characters desirable values को जाद से जाद कल्टिवेट करें अब इसके अंदर आपको four cardinal virtues याद रखने है किसने दिये थे वो याद रखना है ठीक है Aristotle ने virtues दिये थे courage, justice, temperance and wisdom ठीक है golden mean golden mean किसने दिया था जल्दी से recall कर लीजे golden mean क्या कहता है दोनो extremes को आप avoid करेंगे आपको middle path या फिर golden mean follow करना है utilitarianism में आपको अल्रेडी बता चुका हूँ कि maximum लोगों को maximum happiness दोगे इसी utilitarianism principle को simple भाषा में greatest happiness principle कहा जाता है अब यहाँ पर recall करिए hedonistic calculus किसने दिया था harm principle किसने दिया था ठीक है यह utilitarianism हो गया फिर ethical egoism आजाता है ethical egoism यह कहता है ego का मतलब होता है self जब लोग अपने बारे में सोचें लगे तो ethical egoism होता है कि individuals self interest में act करने चाहिए कि जो चीज मेरे लिए भली है मेरे लिए अच्छी है वो society के लिए भी अच्छी होगी जब हर एक इंसान अपने भले के लिए काम करेगा तो ultimately society के लिए भी अच्छा करेगा same self interest का principle आपको capitalism के अंदर भी देखने को मिलता है जो ethical egoism है यह iron round का objective था इन्होंने यह objective दिया था rational self interest, individualism and capitalism ठीक है सही है गलत है उसमें भी नहीं पढ़ रहे relativism यह कहता है कि जो moral principles है moral principles subjective होते है हो सकता है किसी इंसान के लिए x, y, z action अच्छा है दूसरे इंसान के लिए same action morally गलत हो, immoral action हो ठीक है तो इसलिए जो morals है morals subjective है और वो अलग-अलग individuals के लिए अलग हो सकते हैं, अलग-अलग culture के लिए अलग हो सकते हैं, ठीक है तो morals culture के थुरू determine किये जाते हैं, तो इसलिए relativist जो है, वो cultural relativism की बात करते हैं, कि morals अलग-अलग culture में अलग-अलग देखने को मिलेंगे individuals अपने सच के according मैं जिस चीज को सच मानता हूं, उसके according अपने morals को shape कर लेता हूं फिर आता है अपका contractarianism ये क्या कहता है कि अगर कोई भी action, किसी agreement की वज़े से हो रहा है, तो वो action moral हो जाता है, तो जितने भी moral principles हैं, वो arise करते है from a rational agreement, जैसे कि social contract theory, इसको contractarianism कहा जाता है, तो John Rawls की अभी हम आगे जाके theory of justice पढ़ेंगे, theory of justice अपके contractarianism से belong करती है feminist ethics क्या कहती है, कि society में gender equality होनी चाहिए, और empathy होनी चाहिए, females को भी equal treat करना चाहिए natural law justice क्या कहता है, वो अलरड़ी जरूरत नहीं है, अब हम virtue approach की, या virtue ethics की बात करते है, virtue ethics, simple सी बात कहता है, virtue ethics कहता है कि हर एक individual को अपने character को build करना चाहिए ठीक है, अपने character को build करना चाहिए, इससे पहले हमने देखा, teleological school teleological school कहता है कि action का consequence देखो, consequence अच्छा तो action अच्छा, deontological school कहता है कि जो भी action आप ले रहे हो, अगर वो action originate हो रहा है, because of a duty because of a duty, because of rules, because of laws तो वो action अच्छा है, हमें consequence से कुछ लेना देना नहीं, virtue ethics कहता है कि आप consequence या फिर ये duty को मत देखो, आप ये देखो कि आपका character कैसे है, आप अपने character को develop करने की कोशिश करो, इस character के अंदर आप desirable values, desirable qualities लेकर आओ, जिनको virtuous qualities कहा जाता है, virtuous quality को develop करो, जैसे honesty, courage, compassion, integrity ठीक है, तो ये virtue ethics है virtue ethics, duty और consequence से उपर उठके बात करता है ठीक है, इसके key ideas क्या है की ideas ये हैं, कि कोई भी इंसान अगर अच्छा इंसान है, तो इसका मतलब है कि उसने अपने अंदर moral virtues को already cultivate कर लिया है ठीक है, इसके अंदर individual को ये encourage किया जाता है कि वो खुच से पूचे कि वो कैसा इंसान बनना चाता है, कैसा इंसान, आप अच्छे इंसान बनना चाते है, तो अच्छे action ही करोगे virtues का role क्या होता है इंसानों के लिए, जो virtues होते है virtues का मतलब है positive character trait, तो जब इंसान के अंदर positive characteristics, desirable qualities होंगी, तो वो इंसान already एक moral इंसान बन जाएगा, तो virtues के example होते है, honesty, justice, kindness courage, wisdom and compassion ठीक है, application not very important अब हम गांदी जी के seven sins की बात कर लेते है, बहुत ही important होता है गांदी जी ने साथ पाप बताए थे, साथ पाप में एक था wealth without work, बिना काम की अगर आप पैसा कमा रहे हो जैसे corruption हो गया, bribe हो गया चोरी हो गई, तो ये wealth without work is a sin, ठीक है दूसरा, pleasure without conscience कि आप सिरफ pleasure लिये जा रहे हो और आप ये देखी नहीं रहे कि आपके pleasure से आपके उपर के action हो रहा है, दूसरे के उपर के action हो रहा है आपकी अंतरात्मा के उपर के action हो रहा है आप pleasure लो, लेकिन अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनते रहो कई बारी pleasure होता है जैसे कि extra marital affair शादी हो रखिये लेकिन आपने बाहर affair चला लिया क्यों चला रहे हो आप affair क्योंकि आप pleasure सीख करना चाते हो but ultimately आपकी अंतरात्मा बतारी होगी यार ये गलत काम कर रहा है तू तो pleasure without conscience is a sin knowledge without character is a sin knowledge बिना character के एक पाप बोली गई है अब इसके लिए एक diagram देखते हैं देखिए ये आपका y-axis है इसको x-axis माल लेते है x-axis और ये आपका y-axis y-axis पे मैं skill डाल रहा हूँ ठीक है जैसे जैसे आप y-axis पे ओपर की तरफ जाओगे इसका मतलब ये और ये है कि आप skills को increase कर रहे है skills को increase कर रहे है जैसे जैसे आप x-axis में left to right जाओगे इसका मतलब ये है कि आप अपनी values को increase कर रहे है आप virtuous qualities को increase कर रहे है ठीक है तो माल लेजे कोई इनसान ऐसा है जो इस box के अंदर लाई करता है इस box का मतलब है कि इस इंसान की values low है ठीक है क्योंकि left में लाई कर रहे है इस इंसान की values low है और इस इंसान की skills भी low है अब जिस इंसान की values low है वो society के लिए या किसी के लिए अच्छा काम नहीं करना चाहेगा लेकिन उसके पास इतनी skills नहीं हैं कि वो बहुत जादा नुकसान कर पाए जैसे कि मान लिजए कोई IS officer ठीक है example के तोर पे ले लिलता हूँ कोई IS officer which is very corrupt अब IS officers बहुत intelligent होते हैं बहुत power है उनके पास यानि कि उनकी skills बहुत high होती है अगर कोई IS officer की value खराब निकल आए तो वो अपनी इन skills को use करते हुए बहुत जादा नुकसान कर सकता है तब ही आप देखेंगे कि जो छोटे मोटे हवलदार होते हैं वो अगर कभी corruption करते हैं 10-20 रुपे में मान जाते हैं 10-20 रुपे की उन्हें रिश्वत चाही होती है IS officer या फिर कोई बड़े बड़े नेता जो होते हैं वो जब रिश्वत लेते हैं तो वो करोडों में लेते हैं तो अगर कोई इंसान low skill और low value का इंसान है तो ये society के लिए harmful है लेकिन बहुत जादा harmful नहीं है क्यों क्योंकि इसके पास इतनी skill ही नहीं है कि वो society के अंदर गलत काम को जादा बड़े लेवल पे कर पाए ठीक है फिर हम उपर आ जाते हैं यहाँ पे अगर कोई इंसान लाई करेगा तो इसका मतलब यह है कि उसके पास skill बहुत हाई है skill बहुत हाई है लेकिन उसकी values low है values low है तो ऐसे में मान लिजे कोई doctor है doctor का मतलब है कि उसके पास बहुत जादा skill है अब इसकी मान लेते हैं कोई doctor बहुत ही अच्छा doctor है संत आदमी है तो इस doctor के पास आप इलाज करने जाओगे आपका अच्छे से इलाज कर देगा इसने अपनी high skill को positive values के साथ use करके लोगों का भला किया वहीं पर मान लिजे कोई doctor है जो की low values वाला है जो की evil आदमी है तो आप उसके पास सर्दी खांसी का इलाज करने गए तो और वो आपकी kidney निकाल के बेच देगा ठीक है अब क्योंकि उसके पास skill जादा है लेकिन उसकी values खराब है इसलिए ये society में बहुत जादा हाम कर सकता है गांधी जी भी यही कह रहे है knowledge without character is very harmful it is a sin आपने knowledge acquire कर ली पर आपका character अच्छा नहीं है तो आप society को बहुत हाम कर सकते हो आप इस वाले box के अंदर लाई करोगे अब यहाँ पर अगर बात करें यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर skills are high skills are high and values are high यह एक ideal situation होती है यह society के अंदर अच्छा काम करते हैं और बड़े level पर अच्छा काम करते रहते हैं अगर आप इस वाले box की बात करें तो इस box के अंदर values are high but skills are not very high तो ऐसे इंसान society में अच्छा काम करना तो चाते हैं लेकिन इनके पास वो skills नहीं है कि बहुत बड़े level पर वो अच्छा काम कर सकें तो ऐसे लोगों को train करके skills देके हमारी society के अंदर अच्छा काम करवाया जा सकता है तो गांधी जी का एक sin ये भी है knowledge without character is a sin ठीक है knowledge without character is a sin ओसामा बिन लादिन इतनी जादा skillful आदमी था वो क्या orator था लोगों को सिरफ अपनी बातों से encourage motivate कर देता था कुछ भी करने के लिए लेकिन उसने अपनी skills को use किया लोगों को terrorist बनाने के लिए कितना बड़ा नुकसान कर दिया Hitler की बात देख लीज़े पूरे के पूरे देश को Hitler प्यार करने लग गया था पूरा का पूरा देश Hitler को प्यार करने लग गया था बिना morality के अगर आप business कर रहे हो आपके business में integrity नहीं है ethical considerations नहीं है तो वो भी एक पाप है science without humanity आपने fission आपने fission reaction को समझ लिया उसको control करना समझ लिया ठीक है अगर humanity होती तो fission reaction को सिरफ use किया जाता electricity produce करने के लिए ताकि हर किसी का भलाओ लेकिन fission reaction को use किया गया bombs बनाने के लिए तो science without humanity आपका social media आचुका है social media को use करो आप अपने message को लोगों तक पहुँचा सकते हो अच्छी बाते लोगों तक पहुँचा सकते हो पर social media का use होता है memes share करने के लिए social media का use होता है लोगों को bully करने के लिए artificial intelligence से आप doctored fake videos बनाके circulate कर रहे हो तो social media science without humanity worship without sacrifice worship कर रहे हो किसी चीज़ की तो वो selfless होनी चाहिए अगर आप worship कर रहे हो कि बस exam में pass करा दे तो वो selfless नहीं है politics without principles ये भी एक सेन है इसको तो समझाने की ज़रूत ही नहीं अब John Rawls की theory of justice देख लेते हैं बहुत ही important theory है इसके अंदर कुछ terms है वो terms आपको अच्छे से याद रखनी है ठीक है John Rawls ने जो पहली आप याद रखेंगे वो है original position and veil of ignorance अब original position क्या है John Rawls ने ये कहा कि हर एक इंसान को जो भी इंसान कुछ principles बनाना चाहरा है justice से जड़े हुए समाज में justice किस तरह से आएगा जब justice से जड़े हुए principles हम समाज में establish करना चाहरे है तो हमें एक hypothetical scenario में अपने आपको imagine करना चाहिए इस hypothetical scenario के अंदर आप किस position में आते हो society में आपको इसकी कोई भी knowledge नहीं है आपके उसके बाद ऐसे कानून बनाना चाहोगे जो की fair जो की impartial है आप ये fair और impartial कानून या फिर principles सिरफ तब ही बना पाओगे जब आपके पास ये knowledge नहों कि society में आप कहां stand करते हो मान लिजे कोई इंसान है वो society caste के basis पर divided है मान लिजे कोई इंसान है जो की सबसे top most caste के अंदर आता है अब ये इंसान जब कानून बनाने लगेगा principles बनाने लगेगा तो ये हमेशा चाहेगा की मेरी position intact रहनी चाहिए मैं हमेशा hierarchy में सबसे top पे आना चाहिए हूँ तो वो ऐसे ही कानून बनानी की कोशिश करेगा जो की इसको favor करेंगे और बाकी लोगों के against काम करेंगे लेकिन अगर आप veil of ignorance के अंदर काम कर रहे हो यानि कि अगर आप एक ऐसी hypothetical दुनिया में काम कर रहे हो scene में काम कर रहे हो society में levels exist करते भी है या नहीं करते या आपको पता ही नहीं है तो फिर जो आप कानून बनाओगे वो सही कानून बनाओगे क्यों? क्योंकि अब आपको नहीं पता कि आप society में किस level पे हो? हो सकता है society में आप सबसे नीचे वाले level पे हो कि मैं society में कहां पे stand करता हूँ उसको पता है कि हमारी society में क्या-क्या divisions है ये इंसान biased हो सकता है ये ऐसे कानून ऐसे principles बना सकता है जो इसको favor करे, इसकी community को favor करे ठीक है? लेकिन ये biased क्यों है? क्योंकि इसके पास knowledge है कि मैं society में किस level पे आता हूँ ठीक है? अब मान लीजे इस इंसान को अगर हम ऐसी situation में डाल दे कि ये बिलकुल एक ignorance के परदे के पीछे चुपा हुआ है इसको ये पता ही नहीं society में इसका क्या status है क्या इसके circumstances है इसको पता ही नहीं कि इसके क्या talents है तो इसके बाद जब ये कोई principle बनाएगा तो वो principle fair होगा जो कि हर एक इंसान को equal opportunity देने की बात करेगा तो ये दो principles है original position and veil of ignorance original position कहता है कि roll ने कहा एक hypothetical scenario को imagine कर लो जिसको हम original position करेंगे इस original position के अंदर हर एक individual साथ में आएगा और वो justice के नियाए के basic principles को establish करने का काम करेगा ठीक है इस original position के अंदर हम चाहते हैं कि ऐसे justice के principle set हो जिस जो कि fair हो impartial हो ये fair और impartial तब हो सकते हैं जब ये सारे के सारे individuals ignorance के परदे के पीछे हो वेल of ignorance के पीछे हो ये unaware हो कि इनके specific attributes क्या है talents के है social status के है circumstances क्या है जब इन्हें अपने बारे में कुछ नहीं पता होगा तो वो impartial कानून बनाएंगे जो कि society के अंदर justice लेके आ जाते हैं बहुत ही important point है ये ठीक है जो भी कानून बनाता है वो bias हो जाता है क्योंकि उसको पता है कि मुझे अपनी power नहीं चोड़नी मुझे अपनी position नहीं चोड़नी ठीक है दो principles दिये थे justice के एक था equal basic liberty दूसरा difference principle बहुत important difference principle ठीक है equal basic liberty क्या क्याता है कि Rawls ने कहा कि जो individuals original position के अंदर है वो ऐसे principles को choose करेंगे जो की greatest possible equal basic liberty provide करेगा हर एक इंसान को हर एक इंसान को equal basic liberty मिलनी चाहिए जादा से जादा ठीक है ये जो liberty है इसमें political freedom, freedom of speech, assembly, personal property rights ये सारे होने चाहिए यानि कि first principle कहता है कि जब original position के अंदर लोग कानून या principles बनाने लगेंगे तो वो हर इंसान के लिए equal basic liberty ensure करने की कोशिश करेंगे दूसरा रात है difference principle difference principle क्या कहता है देखो आप सब को equal तो treat करना चाह रहे हो लेकिन हमारी society में already inequality exist करती है ठीक है तो हम जब principles बनाएंगे तो हम पहली कोशिश तो ये है कि सब को equal basic liberty मिले लेकिन हमारी society के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं जिने हमारी मदद की जरूरत है तो उनके लिए आप ऐसे principle बनाऊगे कि वो least advantaged लोगों की मदद करें यानि कि least advantaged लोगों की मदद के लिए आप थोड़े से different principle बना सकते हैं इसी को difference principle कहा गया ठीक है रॉल ने ये content किया कि जो social और economic inequalities है वो सिरफ तभी acceptable होंगी जब least advantaged member को benefit provide किया जाएगा यानि कि अगर कोई principle ऐसा बनाया जा रहा है जिसमें पैसे की distribution की जा रही है तो जादा पैसा least advantaged member को मिलना चाहिए simple भाशा में अगर बोला जाए यही जो difference principle है यही basis बनता है equity का equity यानि कि जो हमारी society में disadvantage लोग है उनकी मदद के लिए आप extra effort करोगे ठीक है यह difference principle होता है बहुत important है difference principle ठीक है तो इसमें Rawls ने कहा था कि जो पहली priority है पहली priority हमेशा first principle को दी जाएगी यानि कि हर किसी के लिए equal basic liberty फिर उसके बाद आप difference principle को second priority पे रखेंगे जिसके अंदर आप ये देखेंगे society में ऐसे कौन लोग है जिन के लिए आपको थोड़ इसी positive discrimination करनी पड़ेगी यही positive discrimination affirmative action या reservation की form लेता है ठीक है तो जो आपके John Rawls की थियोरी है वो fair equality of opportunity की बात करती है क्योंकि जब हर इंसान को equality of opportunity मिलेगी तो समाज के अंदर justice निकल के आएगा अब equal opportunity देते time आपको ये ध्यान नहीं रखना की लोगों का social background या circumstances क्या है ठीक है या फिर हर एक इंसान को equal वो मिलना चाहिए मौका मिलना चाहिए justice का ठीक है maximum principle ये भी आपके John Rawls से ही deal करता है ये क्या कहता है कि हमें एक ऐसी social arrangement choose करनी है जिसके अंदर जिसके अंदर हर एक इंसान को एक minimum level of well-being हमेशा मिलता रहे है ठीक है और जो least advantage member है उनको जाधा benefit मिले क्यों क्योंकि ये already disadvantaged है तो इनको जब थोड़ा सा extra benefit दोगे जैसे reservation या positive discrimination तब ये society में आ गया हैंगे फिर आता है reflective equilibrium reflective equilibrium के अंदर वो कहते हैं कि जो individuals होते हैं reflect करते हैं individuals reflect करते हैं यानि कि individuals के पास अपनी एक reasoning है अपनी एक सोच समझ है इस सोच समझ के according वो समाज के अंदर जो moral principles exist करते हैं उनको adjust करते रहते हैं as per their reasoning ठीक है तो इस के अंदर वो intuitions का use करते हैं principles का use करते हैं अपनी judgment का use करते हैं ठीक है overlapping consensus इसके बारे में जॉन रॉल्स ने क्या कहा जॉन रॉल्स चाते थे कि एक just society बने just society बने जिसके अंदर हर एक इंसान हर एक इंसान कुछ principles के उपर राजी होना चाहिए जैसे की justice justice का मतलब है fairness होना ठीक है इसके उपर हर एक इंसान को consensus बनाना होगा और justice कैसे होगा justice एक broad term होनी चाहिए जो पूरी दुनिया के अंदर applicable हो सके ठीक है अब कुछ ethics की terms है अभी तक हमने सिरफ theories की है क्योंकि वहां से मुझे लग रहा था कि questions आएंगे अब कुछ terms है values morals और ethics normal भाषा में जब हम normally बात करते हैं तो इनको आपस में interchange करके use कर लेते हैं इन terms को ठीक है लेकिन जब हम इनकी एक study करते हैं एक structured तरीके से इस subject को पढ़ते हैं तो इनके बीच में थोड़ थोड़े से difference होते हैं उन difference को देखते हैं पहले हम values की बात करेंगे values का मतलब होता है ऐसी चीज़ें जो कि एक इनसान अपने लिए valuable मानता है मैं जिस भी चीज़ को अपने लिए valuable मानूँगा वो मेरी value बन जाएगी for example if I consider money as important money मेरे लिए valuable है तो मेरी value के बन गई कि पैसा कमाना मेरी value है material wealth मेरी value है अगर किसी इनसान को लगता है कि मेरे को उतबल जीवन में प्यार चाहिए तो love उसके लिए एक value बन जाएगी ठीक है love value बन गई जब हम पढ़ाई करते हैं ethics को पढ़ते हैं तो value को value को positive या negative तरीके से नहीं देखा जाता value सिरफ value है value लोगों की preference होती है हर इंसान की अपनी values है और हर एक इंसान की धेर सारी values होती है वो इन values को एक hierarchical order के अंदर arrange करके रखता है यानि कि ये वाली जो चीज़ है ये मेरे को सबसे ज़्यादा पसंद है ये वाली चीज़ मुझे पसंद है पर उतनी पसंद नहीं है तो values hierarchy के अंदर arrange होती है अब इंसान के सामने जब कोई choice आती है तो वो धेर सारी choice आगे alternatives आगे अब वो ये देखेगा कि कौन से alternative से उसकी कौन सी value satisfy हो रही है जो alternative उसकी highest value को satisfy करेगा वो उस alternative को choose करने की कोशिश करेगा ठीक है तो हमारे जो actions है हमारे actions हमारी values से determine होते है इसलिए values को पढ़ना बहुत जरूरी होता है ठीक है तो क्या-क्या याद रखेंगे values hierarchical range होती है values का मतलब है preference ऐसी कोई भी चीज जिसके साथ आप अपनी value को attach करें जिसको आप valuable मान रहे हैं अपने लिए वो आपकी value हो जाती है ठीक है यापके ideas होते है ठीक है values values के अंदर सही गलत की हम पढ़ाई नहीं करते है जब सही गलत की पढ़ाई करने लगते है तो उसमें हम दो terms देखते है देखे values क्या है जो भी चीज मुझे valuable लगेगी जो मेरी preference है वो मेरी value ठीक है अब आप समाज के अंदर रहते हैं आपने कोई action लिया आपके हर एक action को समाज के अंदर judge किया जाता है कि ये action सही है या गलत है तो आपके actions को जब society के अंदर judge करते हैं कि वो सही है या गलत है तो उसको judge करने के लिए कुछ principles follow किये जाते हैं तो जब हर समाज के अपने ये principles होते हैं, इन principles को ethics कहा जाते हैं, ठीक है, तो अब ethics के अंदर देखा जाता है कि आपने जो action लिया वो सही था या गलत था, तो ethics क्या हो जाएंगे, ethics हो जाएंगे, set of principles, जो की एक society follow करती है to determine whether an action is right or wrong, आपका action सही है या गलत है, ये determine करने के ल होंगे, जब भी individual कोई action देखता है, जैसे मेरे सामने मान लीजे, सामने चोर ही हो रही है, ठीक है, तो मैं इस action को जब देखूँगा, तो मेरे मन में अपने आप आप आजागा कि ये तो गलत आ रहा है, ये तो चीज गलत हो रही है, ये मैं decide कर रहा हूँ, society decide नहीं कर रही तो मैंने अपने लिए एक set of principles बना रखे हैं, मैंने अपने लिए एक set of principles बना रखे हैं, जिसके basis पर मैं ये determine करता हूँ, कि जो भी action मैं देख रहा हूँ, या सुन रहा हूँ, या कर रहा हूँ, वो actions सही है या गलत है, ठीक है, तो set of principles, set of principles, अगर ये set of principles, society ने बनाए हैं तो वो ethics कहला जाएंगे अगर यह set of principles किसी individual ने बनाए है तो उसको morals कहा जाएगा हर individual के अपने morals होते हैं इन ही के basis पर वो determine करता है कि action सही है या गलत है और हर society के अपने ethics होते हैं जिनके basis पर society determine करती है कि वो action सही है या गलत है values क्या होती है values foundation की तरह काम करती है values foundation की तरह काम करती है हर इनसान की अपनी value होती है हर society के अंदर अपनी कुछ values होती है और वो hierarchical order में arranged होती है values के time पर हम judge नहीं करते कि वो सही है या गलत है morals और ethics के level पर इसको judge किया जाता है ठीक है तो morals क्योंगे morals वो principles और beliefs होते हैं कि कौन सा behavior या फिर कौन सा action सही है या गलत है ठीक है उसको morals का जाता है morals generally individual level पर देखे जाते हैं ठीक है इनके sources को read कर लिजेगा पर इनके बारे में अभी हम आगे बात करेंगे कि morals, values, ethics ये कहां कहां से निकल के आ रही है जैसे morals की sources की बात की जाए तो ये आपके religion से आपके culture से, family की upbringing से और आपके personal experience से निकल के आती है morals subjective होते हैं हर एक इनसान के according vary करते हैं हर culture में वो change होते रहते हैं values की बात की जाए तो values का मतलब है आप किस चीज को preference दे रहे हैं कौन सी चीज ऐसी है जिसको आप priority दे रहे हैं values हमेशा hierarchical order के अंदर arranged होती है ठीक है values की वज़े से एक इनसान को choose करना आसान हो जाता है कि वो कौन सा action लेगा ethics है हो गया ethics set of principles है एक systematic study है principles की जो society के अंदर follow की जाती है ये judge करने के लिए कि what is right and what is wrong terminal value का मतलब होता है ऐसी value जो की मेरा end goal है मैं एक example देता हूँ महात्मा गांधी non-violence को follow करते थे महात्मा गांधी के लिए non-violence अपने आप में एक end goal था अपने आप में वो एक end goal था ठीक है महात्मा गांधी non-violence को follow करते थे क्योंकि वो non-violence ही चाहते थे पूरी दुनिया के अंदर ठीक है अब महात्मा गांधी जी को देखे जो दूसरे leaders हुए दूसरे leaders भी non-violent हो गए लेकिन वो जो non-violence हुए थे non-violence उनका end goal नहीं था वो क्या चाहते थे कि मैं non-violence को follow करके लोगों को motivate करना चाहता हूँ ठीक है लोगों को motivate करना चाहता हूँ तो देखे दोनों की value same है मात्मा गांधी भी non-violence को follow कर रहे हैं ये leader भी non-violence को follow कर रहे हैं लेकिन मात्मा गांधी non-violence को इसलिए follow कर रहे हैं क्योंकि वो non-violent होना चाहते हैं उनका end goal है non-violence ये leader non-violence को use करके दूसरी चीज़ों को achieve करना चाते हैं तो इनका end goal ये बन गया और non-violence क्या बन गया, non-violence वो जरिया बन गया जिसके तुरू वो अपने end goal तक पहुँच रहे हैं तो terminal values वो values होती हैं जो अपने आप में end state है जो की ultimate goal होता है किसी भी individual का for example happiness कोई भी value end goal हो सकती है किसी भी इनसान के लिए ठीक है, और instrumental values क्या हो गई, उसके अंदर आप ये example याद रखिए जिसके अंदर ये वो values होती है जो की एक जरिया बनते हैं means बनते हैं, दूसरी values को attain करने के लिए, ठीक है मैं meditate कर रहा हूँ मैं meditate कर रहा हूँ क्यों, क्योंकि मुझे अपने मान लिजए मुझे क्या करना है मुझे जीवन में शांती चाहिए ठीक है, तो मेरा end goal क्या है शांती, और meditate करना मेरा क्या बन गया, ये मेरा instrumental value बन गया, क्योंकि meditation करके मैं अपने end goal को achieve कर पा रहा हूँ ठीक है फिर होती है personal values personal values हर एक individual की जो खुद की values है वो उसकी personal values हो जाएंगी ठीक है intrinsic values intrinsic values वो होती है जो कि एक इंसान inherently follow करता है एक इंसान के अंदर की जो कुछ की खुद की जो values होती है कि मैं ये काम कर रहा हूँ ताकि मेरे अंदर satisfaction आए मैं ये काम कर रहा हूँ क्योंकि मेरे अंदर एक curiosity थी ये काम करने की मैं ये काम कर रहा हूँ क्योंकि मैं अपनी personal growth चाहता हूँ मैं अपनी अंदरूनी खुशी के लिए ये सारी की सारे काम कर रहा हूँ, तो जो values मेरे अंदर होती है उनको intrinsic values कहते हैं, फिर होती है कुछ extrinsic values, extrinsic values का मतलब होता है कि ये वाली values मेरे बाहर की values हैं, जैसे कि मैं कोई काम कर रहा हूँ, मैं काम इसलिए कर रहा हूँ ताकि मेरे पास पैसा आए, wealth तो यहाँ पर जो wealth है, wealth भी मेरे लिए valuable है, लेकिन wealth क्या मेरे अंदर होती है, नहीं, satisfaction मेरे अंदर है, तो वो intrinsic value होगे, extrinsic value वो होती है, जो की बाहर होती है, जो की बाहर होती है, moral values, moral values के अंदर बस यह आ जाता है, वो values जो की सही मानी जाती है, उनको moral values कहते हैं, जैसे कि honesty, fairness, justice, integrity and compassion, अब अगला concept है socialization, socialization का क्या मतलब है, आप जिस society में, जिस culture में रहते हैं, उस society या उस culture की जो values होती हैं, वो values को आप internalize कर लेते हो, अपने अंदर समा लेते हो, जो society की values हैं, वही values आपकी भी बन जाती हैं, इस process को socialization कहते हैं, यहाँ पर भले ही मैं society बोल रहा ह आपकी family की जो values हैं, वही आपकी value बन जाएंगी, तब ही आप देखेंगे कि एक घर के अंदर, माबाप जिस religion को follow करते हैं, बच्चे भी उसी religion को follow करते हुए देखने को मिलेंगे, बहुत ही कम ऐसा होता है कि माबाप का अपना अलग religion है, और बच्चों का अपना अलग religion है क्यों हो, क्योंकि आप socialize कर चुका है, आप internalize कर चुके हो, ठीक है, तो socialization का है, ये एक lifelong process है, जिसके थुरू individual, individual सीखता है और internalize करता है, values को, beliefs को, norms को, skills को, जो कि उनके culture या society के अंदर prevalent होते हैं, ठीक है, अब socialization के बाद हमें पढ़ना होता है, agents of socialization, जिनके बारे में, और फिर थोड़ी सी ओर detail देखेंगे, agents of socialization की, कोई भी इंसान पैदा होता है, तो सबसे पहले, जो family होती है, family, primary agent of socialization बनता है, जो कि बच्चों के अंदर, जो भी society की values है, family की values है, culture है, उसको inculcate करने की काम करते हैं, तो ये first agent of socialization होते हैं, और क्योंकि ये बच्चों के formative years के अंदर, family का role बहुत important होता है, तो इस time पर जो values बन जाती हैं बच्चों की, वो lifelong values हो जाते हैं, उनको change करना आगे जाके बहुत जादा मुश्किल हो जाता है, फिर उसके बाद आता है school, schools को का जाता है, first formal agent of socialization, जो family है, वो first agent of socialization है, लेकिन formal institution देखा जाए, तो वो school होता है, जहां पर बच्चों को knowledge मिलती है, social norms पता चलते हैं, पहली बार, वो दूसरे लोगों के साथ, घर से बाहर interact करता है, school के अंदर, अलग-अलग background के लोग, बच्चे एक साथ पढ़ रहे होते हैं, तो वो उन background का, उन differences की जो knowledge है, वो उसको school के अंदर जाके मिलती है फिर आता है peer group, peer group का मतलब होता है, अपनी age group के जो लोग होते हैं, जिनके साथ आप interact करते हैं, वो आपके peer group बनते हैं, peer group से interact करने के बाद, जो आपकी relationship बनती है, आप उनकी value से भी बहुत कुछ सीखते हैं, specially youthful age के अंदर, teenage के अंदर, peer group का बहुत बड़ा influence हमें देखने को मिलता है, फिर media, अगर आप इन में से किसी भी agent of socialization के touch में नहीं है, मान लीजे कि परिवार नहीं है, या school नहीं गए, फिर peer group नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी आप media के contact में हमेशा आएंगे, चाहे radio हो, चाहे TV हो, चाहे phone हो, किसी ना किसी form में आप media के contact में आते को पढ़ रहे होते हैं, उनकी moral values को सीख रहे होते हैं, family भी हमें religion के बारे में बता रही होती है, तो इसलिए religion भी एक agent बन जाता है socialization का, फिर workplace, जो workplace का culture है, वो भी आपके अंदर inculcate होना चालो हो जाता है, workplace के norms, culture, professional, conduct, stages of socialization की बात की जाए, तो दो stages है, primary socialization, secondary socialization, primary socialization हो early childhood के अंदर, जब बच्चा अपने परिवार के साथ रहे के बोलना, लिखना, ये सारी चीज़े सीख रहा होता है, परिवार के साथ ही वो social skills सीख रहा होता है, तो इसको primary socialization कहते है, early childhood के टाइम पर, secondary socialization, adulthood में और adolescence के टाइम पर आपको देखने को मिलती है, जब बच्चा school जाना चालू कर देता है, peers या फिर workplace में जाता है, वहाँ पर, secondary socialization, हमारे जो viewpoint है, उसको broaden करने का काम करता है, क्योंकि यहाँ पर हम अपने परिवार से बाहर निकल के बाहर के लोगों से मिलना चालू कर रहे है, फिर आता है आपका cultural transmission, कि culture कैसे transmit होता है, from one person to another, from one generation to another, culture की transmission में language का important role है, तो language से आप communicate करके करते हैं, जो भी आपके culture के norms और values हैं, वो सारी की सारी आप inculcate कर लेते हैं, फिर आते है social institutions के role, social institution यानि कि हमारे समाज के अंदर जो institutions बने हुए, उनका क्या role है, तो सबसे पहला जो institution हमारे touch में आता है, वो है हमारा family institution, family institution early socialization को shape करता है हमारी core values हमारी family से ही develop होती है, families हमें emotional support भी provide करते है, educational institution जो कि हमारी cognitive development में हमारी मदद करता है, हमें social skills देता है, क्योंकि पहली बार ये first formal agent of socialization है, जिसमें हम लोगों से पहली बार मिलते हैं, और लोगों से मिलने के बाद हमारी social skills develop होती है, cultural knowledge हमें पता चलती है, cultural differences की awareness generate होत religious institutions के अंदर, जो भी हमारे religion की values हैं, वो सारी आएंगी, फिर economic institution, यानि कि एक तरह से आपके workplace हो गया, आप जो भी काम कर रहे है, economic activity कर रहे है, उसके जो norms है, वो norms आपके अंदर inculcate हो जाते है, roles और आपकी expectations यहां पर बननी चालू हो जाती है, ठीक है, economic institution, identity formation क्या होती है, जब कोई बच्चा पैदा होता है, तो उसको ज़ादा, अपने बारे में awareness नहीं होती, socialization के तुरू उसको यह पता चलता है कि society में जो चीजे हो रहे हैं, किन चीजों को सही माना जा रहे है, किन चीजों को गलत माना जा रहे है, और वो उस हिसाब से उन चीजों को समझना चालू कर देता है अपने बारे में उसकी understanding उस चीज से बनती है अगर कोई बच्चा बच्चपन में बिना कपड़ों के घूम रहा होता है तो बड़े लोग उसको देखके हसने लग जाते हो उसको इसी से पता चल जाता है कि यह कोई funny चीज है लोग बच्चों को cover करने की पर कि उसके पापा अपनी मम्मी को उसकी मम्मी को अच्छे से treat नहीं करते मारते हैं या फिर किसी और तरीके से गलत तरीके से treat करते हैं तो अब female के साथ कैसे behave करना यह चीज वो बच्पन में यहां से सीख रहा है ठीक है तो यह भी जो example है यह भी socialization का example हो जाता है self concept में कह awareness करना बच्चा किस चीज के ऊपर अपनी esteem फील करता है बच्चा अपने बारे में कितना जानता है यह सारी की सारी चीजे identity formation के अंदर आती है फिर social roles के अगर बात की जाए social roles के अंदर देखे आपके आपने जैसे अभी मैंने example दिया था कि आपके पापा अपनी मम्मी को अ कि females को treat करने का तरीक यह होता है कि उन से rudely बात करो उने बात करो उन्हें सही से उन्हें respect मत दो वो तो सिरफ घर में काम करने के लिए खाना बनाने के लिए ही हुई है अब यह सारी की सारी चीजे social roles होते हैं यह सारे की सारे बच्चा सोसाइटी से देंद के ही सीख रहा है तो जो individuals होते हैं, वो social roles को भी सीखते हैं, उनको internalize करते हैं on the basis of the things they see around them gender किस तरह से होगा, age के साथ कैसे जैसे सब बच्चों को पता होता है कि अपने से बड़ों को आप आप करके प्यार से respect से बात करता है, कैसे सीखा social role, socialization, ठीक है फिर cultural and gender socialization अलग gender के, दूसरे gender के लोगों से किस तरह से बात करनी है culture में किस तरह से वो अपने आपको adjust करना यह सारी की सारी चीज़ आती है social control and deviance, यह बहुत important role है देखे, social control का मतलब होता है कि एक example देता हूँ उससे आप समझ जाएंगे, अगर आप किसी joint family में रह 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 रहे है आपके grand parents भी आपके साथ में रहते है तो कल को अगर आप कोई भी गलत काम करते हैं cigarette दार उपीते हैं, तो आपके grand parents आपको talk देते हैं, यह एक agent बन जाते है, social control के ठीक है, तो जो हमारी society है हमारी society में कुछ norms बने हुए है, कुछ expectations है society के हम से, ठीक है यह जो norms और expectations है यह society के अंदर social order और cohesion के लिए बहुत जरूरी होता है तो अगर कोई भी इंसान, society के norms यह expectation के अलग काम करता है तो society के लोग ही उसको control करना चालू कर देते है deviance का मतलब होता है social norms से अलग जाके काम करना ऐसे काम करना, जो की society के norms के against जाते है re-socialization का मतलब होता है नए norms और values को दुबारा से सीखना for example, अगर आप इंडिया में रहे हैं फिर उसके बाद आप US, Canada, Europe कहीं पे भी move कर जाते हैं तो अब आपको US, Canada, Europe में अपने आपको adjust कराने के लिए उनकी norms, उनके values को सीखना पड़ेगा ठीक है, जो society के ethics होते हैं, अगर आप society के ethics के against जाते हैं, तो आपको social ostracization जहलना पड़ सकता है, social ostracization जहलना पड़ सकता है, ठीक है आप society के ethics को क्यों follow करते हैं ताकि society आपको accept करे ठीक है cultural diversity, जब आप multicultural area में रहते हैं, तो आपको cultural diversity का भी मालूम चल जाता है, ठीक है अब सारी की सारी चीज़े वही जो हमारे agents of socialization है, उनके बारे में थोड़ी थोड़ी सी detail, ज़ाधा नहीं जाएंगे detail में सबसे पहले family का क्या रोल है, आपकी family member आपके सबसे पहले role models बनते हैं, और आप परिवार के लोगों की तरह ही behave करते हैं, cultural transmission भी परिवार ही करता है आपके society का जो भी culture है, आपका परिवार सिखाता है कि आपको वो culture follow करना है, emotional support आपको मिलता रहता है, society के norms के अगर बात कीजाए, तो society के norms और expectations होती है जो कि आपके behavior को guide करती है आप उन्ही के according ही काम करते है community, जिस community में आप रह रहे हैं आपको उसकी value follow करनी होती है peer influence क्या होता है, आपकी age के जो लोग होते हैं, उनके साथ आप informal तरीके से conversation कर सकते हो, और peer group आपको नई नई चीजे सिखाते हैं, ठीक है तो peer group भी आपके values को affect करते है फिर media और cultural influence हम already देख चुके है education institution के अगर बात करें तो यह first formal agent of socialization होता है, जहां पर पहली बार अपने घर से बहार निकल के लोगों से मिलते है, school के अंदर आपके character की development होती है, आपको civic education मिलती है, आपकी cognitive development यहां पर होती है, आपको critical thinking सिखाई जाती है, ठीक है schools के अंदर आपको duty, discipline, इस तरह की values सीखने को मिलेंगी ठीक है, फिर intersection of family society and education, वही आपकी values को reinforce करने के लिए diversity और inclusion के बारे में आपको पता चलता है lifelong learning आपकी चलती रहती है, सबसे पहले आप सीखते है family से, फिर education से और society से आप पूरी जिंदगी कुछ न कुछ सीखते रहते है, ठीक है, तो lifelong learning आपको यहां पर देखने को मिलेगी अब हम आते हैं अपने topic पे essence of ethics in human action, human action क्या होता है, Thomas Aquinas की definition आप याद रखेंगे, ठीक है, जो उसके तीन points थे, वो तीन points आप याद रखेंगे ठीक है, अब essence का मतलब होता है SAR, SAR, जो ethics है, ethics का crux क्या है तो ethics का crux होता है कि what is right and what is wrong आप अपने behavior को कैसे modify करेंगे according to the principles according to the principles of the society, ठीक है, उन्ही principles के according आपको behave करना है अगर आप society के ethics के खिलाफ जाएंगे तो आपको punish किया जाएगा और अगर आप society के ethics को follow करेंगे तो आप society के एक acceptable member बनेंगे, ठीक है, कौन से आपके actions acceptable है और कौन से actions acceptable नहीं है, ये ethics determine करते हैं, ठीक है हर society के अपने ethics होते हैं guiding principles ये सिरफ read कर ले ना इसमेंसे आपको कुछ खास देखने को नहीं मिलेगा अगला topic है हमारा, determinant of ethics in human action तो determinants के अंदर क्या क्या आता है, determinants में सबसे पहला आता आपका cultural influence तो culture के जो भी culture के norms और values हैं, वही आपके ethical perspective को shape करते हैं फिर cultural relativism इसका मतलब होता है कि अलग-अलग culture के ethical standards हैं, उनको recognize करना, अलग-अलग culture में similar ethics भी आपको देखने को मिलेंगे तो उसको जब आप recognize करते हैं, वो relativism है फिर individual influence individual influence में हर एक इंसान की अपनी कुछ personal values होती हैं चाहे वो socialization से सीखे, चाहे उसकी inherent values हो, लेकिन उसकी ये core beliefs होते हैं, जिनको change करना बहुती ज़ादा मुश्किल होता है, फिर moral development, जब भी कोई इंसान grow कर रहा होता, उसकी cognitive growth हो रही होती है, उस time पर भी उसकी ethical reasoning change होती रहती है, फिर cognitive biases, हर इंसान के मन में कुछ न कुछ biases होते हैं, और वो biases भी आपके decisions को, actions को affect करते हैं, फिर societal and economic factors, जो भी economic stability, अगर economic stability नहीं होगी तो कई बार आप अपने ethics को भी side में रख देते हैं, एक पैसे कमाने के लिए social inequality, ये भी एक factor है, जो की ethics को determine करता है, ठीक है organization factor, आप जिस organization में काम करेंगे, उस organization के norms को आप follow करते हैं, ठीक है, इसको workplace के norms भी आप कह सकते हैं, organization का culture भी कह सकते हैं, तो हर organization के अपना culture है, जिसको उसके employees follow करते हैं, leadership behavior, ठीक है, जो भी आपके leader है, वो leader किस तरह से आपको encourage कर रहे हैं, किस तरह की वो tone यूज़ कर रहे हैं, leaders, किन ethical, किन चीजों को ethical मानते हैं, वो चीज़े बहुत जरूरी है, अगर कोई leader कहेगा कि corrupt होना ethical है, तो उसके junior भी कही ना कही corruption की तरह पहुँचन लग जाएंगे, तो leadership behavior बहुत important role play करता है, फिर जिस भी organization में आप काम करते हैं, उनके यहाँ पर कुछ ना कुछ code of conduct code of conduct and code of ethics बने होते हैं, ठीक है, फिर environmental influences, environmental influences का मतलब है, कि आप यहाँ पर रह रहे हैं, आपके आस पास का environment कैसा है, किस तरह के कानून बने हुए हैं, किस तरह का culture आपके आस पास आपको देखने को मिल रहे हैं, technological advancement, जैसे यह से तेज से technology आ रही है, तो technology के साथ साथ ethical norms भी change होते जा रहे हैं, ठीक है, religion और philosophical belief, यह तो सबसे important role play करेंगी, करेंगे, education and learning experience भी, ठीक है, consequence of ethics in human action, बहुत important point है यह, कि आप जो भी action लेते हैं, ठीक है, ethics के basis पर आप जो भी human action लेते हैं, उसका क्या क्या consequence है, सबसे पहले individual के उपर क्या क्या असर पड़ता है, आप जो भी action ले रहे हैं, वो आपकी well being से directly associated है, आप अगर गलत action लेंगे, तो आपकी reputation खराब होगी, आपके उपर से लोग trust हटा देंगे, आपके career advancement में भी, आपके human actions बहुत important है, अगर आप corrupt इंसानें तो हो सकता है, कि आप आगे जाके career में advance ही ना कर पाएं, आपको leadership opportunities ना मिल पाएं, फिर आप जिस organization में काम करें, आपके actions का उस organization के उपर भी असर पड़ता है, corporate की reputation उसके employees से ही बनती है, employees का moral और productivity ये भी बहुत जादा effect होता है, मान लिजे आपका कोई कलीग है और वो सही से काम नहीं कर रहा है, वो unethical है, और आपके boss उस unethical कली को favor कर रहे हैं, आपका moral और productivity अपने आप ही डाउन हो जाती है, फिर legal और regulatory compliance जो भी laws बने हैं, उनके साथ आप तब comply करेंगे, जब आपके ethics उसको support कर रहे हैं, ठीक है, social consequence, यानि कि आपके actions society पर क्या असर डाल रहे हैं, तो आपकी community के उपर असर होगा, global impact देखने को मिलता है, justice के उपर impact देखने को मिलता है, economic consequence हो सकता है, जैसे कि कोई भी organization है, अगर organization ethical conduct नहीं कर रही, तो उसके consumer, उसके जो customer हैं, वो उसके उपर कभी भी trust नहीं दिखाएंगे, वो loyal नहीं रहेंगे, investor का confidence उस organization से हट जाएगा, long term के लिए ये business की sustainability को बहाँ जादा hamper करता है, legal consequence, अगर आप कोई unethical behavior करते हैं, जो की laws के against जाता है, तो आपके उपर case भी किया जा सकता है, आपके office वाले, आपके जो seniors हैं, वो आपके उपर punishment भी लगा सकते हैं, जैसे कि आपकी हो सकता है, प्रोमोशन को रोक दिया जाए, या फिर आपको गलट जगा ट्रांसफर कर दिया जाए, criminal charges आपके उपर लगाए जा सकते हैं, global consequence का है, अगर कोई देश ethically behave नहीं कर रहा, तो international relation में उसके behave, उसका जो relation है बाकी देशों के साथ, वो hamper हो जाता है, आपको पता है हमारा प्यारा पाकिस्तानी, उसके कैसे relation बाकी देशों के साथ है, अब dimensions of ethics देखते हैं, सिरफ terms important है, आज paper हो चुका है, तो इतना तो पता चल चुका है कि, बहुत ज़दा depth में जाने की जरूत नहीं है, सिरफ आपको terms पता होनी चाहिए, अब ethics को कैसे पढ़ना है, उसको meta-ethics कहते हैं, चीक है, जब हम study of what is right and wrong करते हैं, जब हम पढ़ते हैं कि क्या सही है, क्या गलत है, तो कहा जाते हैं हम ethics पढ़ रहे हैं, अब ethics को कैसे पढ़ना है, वो meta-ethics बताता है, इसके अंदर बताए जाते हैं कि ethics के क्या-क्या concepts होंगे, ethics का कैसे origin हुआ, moral language क्या होती है, सही क्या है, गलत क्या है, ये सारी-सारी चीज़े meta-ethics में लिखी होती है, normative ethics, normative ethics बताता है, what it should be, क्या होना चाहिए, what it should be, norms क्या होने चाहिए, यानि कि सही चीज क्या है, तो normative ethics, ideal चीज़ों के बारे में बताता है, कि morally कौन सी चीज़े सही है, कौन सी चीज़े गलत होती है, ठीक है, ये normative ethics होता है, यानि कि क्या होना चाहिए, descriptive ethics क्या बताता है, descriptive ethics बताता है, what it is, ठीक है, norms में बताएगा कि आपको किस तरह से behave करना चाहिए, descriptive में बताएगा कि आप कि इस तरह से behave कर रहे हो, what it is, यह जो है, यह ideal होता है normative, जबकि जो descriptive होता है, यह practical चीजों के बारे में बात करता है, ठीक है, applied ethics क्या होती है, ethics को, अपनी life के अलग-अलग areas के अंदर, अलग-अलग context के अंदर apply करना, for example, business के अंदर ethics लगाना, यानि की business की ethics होनी चाहिए, medical, चीजिए, उपर हमने digital ethics भी देखा था, अगर आप याद करें तो, metamorality क्या होता है, metamorality का मतलब होता है, कि जो ethical theories और system बने हुए, उनको analyze करना, उनको evaluate करना, यह examine करना, कि जो अलग-अलग ethical frameworks हैं, वो कितने valid हैं, consistent हैं, और coherent है, individual ethics, simple सी definition है, एक individual इंसान की जो ethics होती है, कि एक इंसान अपनी moral development और decision making के लिए किन-किन values को follow कर रहा है, social ethics, society की ethics को social ethics करते हैं, professional ethics, आप जिस भी profession में, occupation में काम कर रहे हैं, उस occupation से जुड़े हुए जो भी ethical values हैं, उन values को follow करो, environmental ethics, environmental ethics होते हैं, कि आप अपने natural world को respect कर रहे हो या नहीं कर रहे हैं, कहीं आप पैसे कमा आने की होड में, अपने environment को इतना damage तो नहीं कर रहे हैं, कि आने वाले समय में, हमारा environment पूरी तरह खराब हो जाए, environmental ethics, political ethics, की politics के अंदर आप सही से behave करेंगे, cultural ethics, ठीक है, यह सब not very important, read करके एक बार ही आप जा सकते हैं, ठीक है, अब अलग-अलग relationship में, ethics का रोल एक बार ह देख लेते हैं, बहुत ही आसान है, private relationship में एक इंसान को क्यों ethical होना चाहिए, private relationship का मतलब है, relationship between two individuals, which is not public, ठीक है, आपके घर के अंदर, आपके मम्मी पापा के साथ जो रिष्टे हैं, आपके आपकी wife के साथ, या girlfriend के साथ, boyfriend के साथ, पती के साथ, क्या रिष्टे हैं, आप communication open होनी चाहिए, कि आप एक दूसरे से बाते चुपाएं नहीं, इस से आपके relationship की quality और life, दोनों ही increase हो जाती है, private relationship में autonomy देनी चाहिए, जैसे मैं इसमें example लेता हूँ, पती पतनी का, ठीक है, अब इंडिया के अंदर जातर रहसा होता है, कि जब दो लोगों की शादी होती ठीक है, ये खुद से कमाना चाती होगी, हो सकता है, खुद से घूमना चाती हो, कैसे कबडे पहने, ये उसकी खुद की choice है, लेकिन हम क्या सोचने लग जाते हैं, हम उसको अपनी property की तरह treat करते रहते हैं, और उसकी autonomy को hamper कर देते हैं, सारी की सारी चीज़े जो हम बोलते ह हम चाहते हैं कि वो वही काम करती रहे, तो private relationship में दूसरे की individual autonomy को respect करो, इसे understanding बनती है, ठीक है, और दोनों को relationship में जितने भी लोग हैं, उनको freedom और independence का एहसास होता है, तो वो खुश रहते हैं, communication और transparency होनी चाहिए, secret मत रखो, ठीक है, जब भी कोई इंसान आपस में बात कर सामने वाले को चुप होने का वेट कर रहे होते हैं कि वो चुप हो तो हम कुछ बोलें, तो ये active listening नहीं होती, सामने वाला कुछ बोल रहा है और आप अपने खयालों में खो गए, जैसे हो सकता है, इस lecture के दौरान आप खो गए हो, ठीक है, अपनी girlfriend, boyfriend को याद करके, उसको passive listening क्याता है, नहीं, actively सुनो कि क्या हो रहा है, जब आप actively चीजों को सुनते हैं, तो misunderstanding reduce होती है, और intimacy increase होती है, commitment और fidelity होनी चाहिए, infidelity नहीं होनी चाहिए, faithful रहो, loyal रहो, ताकि relationship strong रहे, relationship के अंदर fairness और justice होना चाहिए, एक दूसरे को fairly और justly treat करो, equality, empathy, ये सारी चीज़े पूरी है, public relationship, यानि कि आपके जनता के साथ क्या relation है, for example, कोई officer है, फिक है, अब ये जो officer है, ये office के अंदर जब बैठा है, तो जनता के से बात कर रही है, तो जनता से ये कैसे बात कर रहा है, ये उसका public relation है, जब ये officer अपने घर जाता है, घर पे बीवी बच्चों से बात करता है, तो वो इस officer का private relation है, तो public relation के अंदर इंसानों को public service के ethics को follow करना होता है, जैसे कि integrity, accountability, transparency, तो यहाँ पर code of conduct जो बने है, उन्हें follow करो, जिससे public के अंदर trust generate होता है, और government के प्रती लोगों को confidence आता है, आप अपने decisions के लिए accountable बनो, कोई गलती हुई, तो आपको उसक fulfill करने की कोशिश करो, rule of law को follow करो, illegal काम कोई भी नहीं करना है, justice को prevail करना है, कुछ भी ऐसा मत करो, जिसमें conflict of interest देखे, conflict of interest का मतलब होता है, कि आप दो चीजों में involved हो, और यह दोनों चीजें आपस में conflict करती है, ठीक है, तो इसके अंदर, जैसे आपका कोई self interest है, और एक organization का interest है, तो हमेशा organization के interest को आप ऊपर की तरफ रखो, जब भी कोई conflict होगा, तो आप अपने self interest को खतम करके organization के interest के लिए काम करोगे, corruption नहीं करोगे, ताकि public trust बना रहे, यहाँ पे भी आपको right to information पता ही है, यानि कि transparent रहो, open रहो, information को openly share करो, जनता को involve करो decision making के अंदर, social justice और equity के उपर आप focus करो, चीक है, values मैं आपको already बता चुक हूँ, value का क्या वो होता है, norms का मतलब होता है, what it should be, मतलब ideally क्या होना चाहिए, तो ideal values क्या होनी चाहिए, उसको normative values कहते है, values, values hierarchical होती है, contextual होती है, जैसे ही context change होता है, तो values भी change हो जाती है, तो ये भी एक चीज़ ने बताया, कि जिस तरह values अगर change हो सकती है, तो वो static नहीं कह सकते है, वो dynamic होती है, values action oriented होती है, आप जो action लेते हैं, वो आपकी values के उपर बहुत जादा dependent होता है, values के साथ आपके emotions जुड़े होते हैं, इसलिए उनको emotionally charged भी कहते हैं, values को challenge भी किया जा सकता है, उनको criticize भी किय होता है, values are universally relevant also, ठीक है, आप कुछ values हैं, उनकी बस definition देखते चलिए कि अगर आज़े तो आपको पतावना चाहिए, integrity का मतलब होता है, complete whole, integrity का मतलब होता है कि आप जो बोल रहे हैं, और जो काम कर रहे हैं, इन दोनों के बीच में कोई भी difference नहीं है, integrity, जैसे हम कहते हैं कि integrity का मतलब होता है, खंडित ना होना, टुकडे ना होना, ठीक है, तो अगर आप जो बोल रहे हैं, वो अलग है, और जो आप काम कर रहे हैं, वो अलग है, तो यानि कि आपके बोलने और काम करने के बीच में दो अलग अलग टुकडे होगा, ऐसा नहीं होना चाहिए, आपको हमेशा honesty और moral principles को uphold करना है, चाहे आपको कोई देख रहा हो या ना देख रहा हो honesty का मतलब होता है कि आप honest है ठीक है, और integrity का मतलब है कि आप तब भी honest रहेंगे जब आपके ओपर कोई pressure आ रहा है या फिर जब आपको कोई लालच दे रहा है तो भी, हर action में आपको honest और moral रहना है, अपने आप से आपको सचा रहना है ठीक है, respect का मतलब होता है हर एक इंसान को dignity और acceptance के साथ treat करना, ठीक है diversity को recognize करना उनको appreciate करना, responsibility का मतलब होता है कि अगर आपने कोई action लिया है, कोई decision लिया है, तो उस responsibility लेनी होगी कि आपकी वज़े से वो है, वो हो आपका decision था, ठीक है responsibility आपके commitments और obligations को fulfill करने में मदद करता है, fairness का मतलब होता है कि हर एक इंसान को just और equitable तरीके से treat करो किसी भी तरह का bias या discrimination नहीं होना चाहिए, compassion का मतलब है कि आप किसी इंसान के बारे में देखे, तीन टम्स यहाँ पर या चलिए, compassion को अभी हम आगे cover करते हैं, ठीक है, क्योंकि उससे पहले sympathy और empathy भी हम cover करेंगे courage का मतलब है, bravery और determination दिखाना, जब आपके सामने कोई challenge आया हो, honesty का मतलब होता है हमेशा truthful रहना, transparent रहना बिल्कुल भी deceit मत करना, किसी को deceive मत करो, manipulate मत करो ठीक है, empathy को भी हम आगे cover करेंगे gratitude का मतलब होता है कि अगर आपके लिए life में किसी ने कुछ अच्छा किया है तो show appreciation, उसको thanks बोलो, उसको बताओ कि आपने जो किया है, उसको हम recognize करते है tolerance का मतलब होता है कि अलग-अलग values को respect करो उन differences को accept करो diversity को respect आप तभी करोगे जब आप tolerant होगे, humility का मतलब होता है जादा घमंड मत करना, lack of arrogance, patience का मतलब होता है थोड़ा सा सायम से काम को करना हर एक, मतलब मान लीजे आपके सामने कोई activity हो रही है तो कुछ लोग impulsively उसके उपर react कर देते हैं, हर action के उपर तुरंत react नहीं करना हो चाहिए अपने impulse के उपर तुरंत act नहीं करना चाहिए, थोड़ा सा सो समझ के काम करना चाहिए, ठीक है फिर generosity, generosity का मतलब होता है बाकियों की मदद करो, बिना उनसे कुछ expect किये, loyalty का मतलब होता है faithfulness दिखाओ, अगर किसी को कोई जरुवत है, तो जरुवत के time पर उसके साथ खड़े रहो, gratitude, gratitude का मतलब वही thankful, feel करना, recognize करना कि किसी ने आपकी मदद किया altruism का मतलब होता है selflessly दूसरे लोगों की मदद करना, ठीक है, taking care for the greater good, इसको altruism कहते है forgiveness का मतलब, माफ कर दो ठीक है, wisdom, wisdom का मतलब होता है, thoughtful decisions लेना, ठीक है, thoughtful prudence भी कहते हैं wisdom को, prudence यानि कि सोच समझ के काम करो, ऐसा है कि अपने impulse में कुछ भी कर दिया hope का मतलब है कि एक दम निराश मत हो जा optimistic रहो, अपने future के उपर confident रहो, positive outcomes के अंदर believe करो, unity का मतलब होता है साथ में रहो, togetherness और cooperation की feeling होनी चाहिए, तभी relationship में harmony आप आएगी, ठीक है, अब तीन definition देख रहे हैं, sympathy, empathy and compassion, ऊपर मैंने चुड़वाई थी, जब मैं इसके अंदर एक example देता हूँ कि कई बारी हम किसी disabled इंसान को देखते हैं, या फिर डिफरेंटली इंसान को देखते हैं, तो जब भी हम डिफरेंटली इंसान को देखेंगे, उसको देखते ही हमारे मन में आता है, है बेचारा, है बेचारा ये जो word है, बेचारा इस बेचारे के, इस word के अंदर आपकी pity चुपी हुए है कि आप उसके उपर दया भाव दिखा रहे हैं दया भाव दिखा रहे हैं आप उसके, उसकी condition को देखके कि आपको ये तो फील हो रहा है कि यार उसको बुरा लग रहा होगा इसको sympathy का जाता है लेकिन sympathy को थोड़ा सा म नेगटिवली देखते हैं क्यों? क्योंकि आपने वाड़ी उसके है है बेचारा, आपको उसके उपर दया आ आरही है मैं लगता है कि हम sympathize कर रहे हैं उसके साथ लेकिन basically ये एक negative चीज मानी जाती है आप दूसरे के sorrow को ये तो समझ रहे हो कि उसको problem हो रही होगी लेकिन आप उसको negative तरीके से समझ रहे हो, ठीक है? empathy का मतलब होता है कि आपने किसी इंसान को problem में देखा problem में देखके आपने खुद को imagine किया उस इंसान की जगा पे और आपने ये समझने की कोशिश की कि उसको कितनी problem हो रही होगी तो यहां पे आपके मन में दया भाव नहीं आती यहां पे आप actual में समझते हो कि उस इंसान के क्या-क्या sorrow है sympathy में आप सिरफ उस इंसान, वो इंसान sorrow में है वो इंसान problem में आप सिरफ यही बात समझ पाते हो लेकिन क्या problem है, इस problem में वो इंसान कैसा feel कर रहा होगा ठीक है, यह सारी की सारी चीज़ आप empathy के अंदर feel करते है ठीक है, तो sympathy क्या है, it is the ability to feel sorrow and pity for someone बंदया भाव करना किसी के उपर, ठीक है वही पर empathy की बात की जाए, तो empathy का मतलब होता है कि सामने वाले इंसान की problem की problem को अच्छे से समझो और उसकी feelings को share करो आप अपने आपको imagine करो उस इंसान के shoes में ठीक है, imagine yourself in that person's shoes इसको empathy कहा जाता है empathy एक positive emotion माना जाता है, sympathy negative मानते है compassion का मतलब है कि आप किसी इंसान की problem से इतने जादा move हो गए that you want to take some action so that you can elevate that person from his or her problems आप एक action लेना चाते हैं कि ताकि सामने वाले की condition को आप सुधार सको सामने वाले की suffering से उसको alleviate कर सको ठीक है, तो compassion के अंदर action का भी component आ जाता है कि इतनी strong desire है कि मैं उसकी suffering को भी खतम करना चाता हूँ ठीक है, तो पहले sympathy दयाभाव होती है empathy जब आप उस चीज को अच्छे से समझने लगए उसको क्या क्या problem है और compassion का मतलब है कि अब आप उसको उसकी suffering से बाहर निकालना चाते हो आप कोई action लेना चाते हो, इसके अंदर action भी होता है compassion leads to act of kindness, assistance और support integrity, already integrity हम उपर देख चुके है, respect देख चुके है इस सारी की सारी terms, confidentiality का मतलब होता है कि कुछ-कुछ information private होती है, उसको release नहीं करना चाहिए यह सारी चीजे हम देख चुके है, informed consent का मतलब होता है कि आप किसी इनसान से बिना permission लिए बिना permission लिए कोई काम नहीं कर सकते, ठीक है for example, कोई operation करना है doctor को, तो operation doctor करने से पहले, doctor operation करने से पहले अपने patient को सारी चीजे समझाएगा, उसको सारी information देगा और information देने के बाद उस इनसान से उसकी consent मागेगा कि क्या मैं operation करू या नहीं इसको काता है informed consent, सामने वाले को पहले information दो फिर consent मागो, whistleblowing का मतलब होता है कि आप जिस organization में काम कर रहे हो, मान लिजे उसी organization के अंदर कुछ corruption हो रहा है, और आप उस corruption का solution आपको नहीं मिल रहा है तो आप इस corruption की reporting कर दो, तो इसको कहा जाता है whistleblow कर देना rights and duties, rights का मतलब होता है entitlements या फिर claim एक individual कुछ चीजों के उपर claim करता है कि ये चीजे मेरी है, मुझे ये अधिकार मिले हुए है जो rights होते हैं ये individual centric होते हैं, हर इंसान के अपने rights है जैसे कि right to freedom of speech, right to privacy, right to education rights को जातर कानून से या फिर regulation से enforce किया जाता है, protect किया जाता है जब आपको अधिकार मिलते हैं तो इन अधिकारों के साथ आपको corresponding duties भी मिलती है और आपकी duty के है कि आप जब अपने अधिकारों को enjoy करोगे तो आप दूसरों के अधिकारों को इसके अंदर harm नहीं करोगे और भी अगर कोई किसी देश में duties बना रखे हैं तो उन duties को follow करना होता है duties की बात की जाए तो ये आपके उपर moral या फिर legal obligation होती है कुछ काम करने की to perform certain action, कुछ actions लेने की duty होती है ये आपके action centric होते हैं, ठीक है टाइप सब justice की उपर आ जाते हैं नियाय में distributed justice की बात करते है distributed justice का मतलब है कि एक देश में धेर सारे resources होते है एक देश की economic growth होती है तो उस growth से resources होते है, economy की growth होती है तो ये जो resources और growth है, इन resources और growth को हमारे देश में लोगों में कैसे distribute किया जारा है for example tax, tax एक तरह से distributive justice का tool है जिसमें rich लोगों के उपर जादा tax लगाया जाता है और इस tax से जो पैसा इखटा होता है उससे welfare schemes बनाई जाती है और ये welfare schemes समाज में जो disadvantaged position के अंदर है उन लोगों को मदद की जाती है ठीक है तो wealth की fair distribution होनी हर इंसान को education और opportunity का equal access मिलना चाहिए फिर आता है retributive justice retributive justice का क्या मतलब है an eye for an eye an eye for an eye तूने अगर मेरी आँख फोड़ी तो मैं भी तेरी आँख फोड़ दूगा यानि कि किसी एक इंसान ने कोई गलत काम किया तो आप उससे बदला लो इसको का जाता है retributive justice retributive justice is concerned with punishment for wrongdoing or offense ठीक है तो जातर जो legal system होते हैं वो या तो retributive होते हैं या restorative होते हैं restorative legal system क्या क्याते हैं कि अगर किसी इंसान ने कुछ गलत काम किया है तो उसको restore करने की कोशिश करो उसको सुधारने की कोशिश करो अगर गलत काम पे आपने फासी ही दे दी तो आपने revenge तो ले लिया लेकिन वो इंसान तो मर गया उसको सुधारा भी तो जा सकता था क्या पता सुधारने के बाद वो देश के लिए एक asset की तरह काम कर पाता ठीक है social justice का मतब होता है समाज के अंदर नयाय होना चाहिए समाज के अंदर नयाय तब होगा जब समाज के अंदर कोई भी arbitrary privilege exist नहीं करेगा लोगों को fair या फिर equal opportunity मिलेगी ठीक है लोगों को equal opportunity मिलेगी इसको social justice कहा जाता है कि हर इंसान को equal rights access or treatment मिलनी चाहिए regardless of social status चाहे किसी भी इंसान का कोई भी social status हो उसको equal rights access or treatment मिलना चाहिए procedural justice का मतलब यह है कि जब भी आप किसी legal system के अंदर काम कर रहे हो तो जो procedure है procedure हर एक इंसान के उपर same तरीके से लागू होना चाहिए और यह procedure अपने आप में fair होना चाहिए transparent होना चाहिए और unbiased procedure follow किया जाना चाहिए global justice, global scale के उपर justice को अब attitudes के उपर आ जाते है attitude क्या होता है हाला कि यह आपके syllabus में नहीं लिखा हुआ फिर भी थोड़ा सा topic है इसको करी लेंगे attitude एक psychological construct है basically मैं इसके अंदर एक आपको example देता हूँ attitude एक तरह से आपके sunglasses होते है ठीक है जैसे sunglasses है आपने अगर black color के sunglasses लगा रखा है तो आपको हर एक चीज थोड़ी सी dark दिखाई देती है अगर आपने green color के sunglasses लगा रखा है तो आपको हर एक चीज green दिखाई देती है तो इसी तरह से attitude को भी आप एक तरह से एक चश्मा मान के चलिए, यह आपका साइकलोजिकल चश्मा है, साइकलोजिकल संग्लास, ठीक है, आपका किसी ना किसी चीज को लेके कुछ ना कुछ एटिट्यूड होगा, मैं एक एक एक्जम्पल लेता हूँ, जातर इंडिया के अंदर एक एटिट्यूड है, फीमेल्स आर नाट गुड ड्राइवर्स, फीमेल्स आर नाट गुड ड्राइवर्स, ठीक है, अब यह एटिट्यूड बहुत जादा हमें देखने को मिलता है लोगों को, अब कल को आप गाड़ी चला रहे हो, आपने रोड पे किसी फीमेल को गाड़ी चलाते देखा, आप अब को लगए आर यह तो अची ड्राइवर नी होगी कहीं ठोकना दे, यह क्या था, यह आपने एक स्टीरियो टाइप बना रखा है, उस स्टीरियो टाइप के बेसिस पर ही, आप सारी की सारी लड़कियों को एक जैसा देख रहे हो, ठीक है, तो एटिटूड एक तरह का च किसी भी object, person, group, event या idea को evaluate करता है, ठीक है, आपके सामने कोई भी object, person, group, event या idea आया, तो आप उसके बारे में अच्छा फील करते हो, बुरा फील करते हो, यह आपके attitude के उपर depend करता है, तो attitude के तीन component होते हैं, जिसको हम C, A, B से याद रखते हैं, C से होता है cognitive component, दूसरा affective component और तीसरा behavioral component, ठीक है, attitude के यह तीन component आपको याद रखने है, कोई भी attitude form करने से पहले आती है, आपकी cognitive stage, cognitive stage का मतलब है कि यहाँ पे, आप धेर सारी information को collect करोगे, information और knowledge को acquire करोगे, ठीक है, तो जो भी आपके सामने object है, person है, event है, idea है, आप उसके बारे में, information को collect करने लगो ठीक है, फिर उसके बाद, उस information के basis पर आपके मन में कुछ न कुछ emotions जुडेंगे, कुछ न कुछ feelings जुडेंगी, यह जो emotions है, या तो like होगा, या dislike होगा, या फिर किसी और तरह की emotions जूडते जाएंगे, अब आपने क्या क्या क्या, आपने information collect कर ली, इस information के basis पर, emotions आगे आ तो cognitive stage में आप information और knowledge को acquire करते हो affective stage में आप आपका emotional response निकल के आता है आपकी feelings निकल के आती है behavioral stage के अंदर आप actions लेते हो आप बताते हो कि आप actually में क्या करने वाले हो ठीक है तो यह आपके तीन stages होते है attitude formation के C, A, B cognitive, cognitive, affective and behavioral फिर इसके बाद attitude formation के अंदर और कौन कौन सी चीज़े influence करती है पहला है social learning आप अपनी society से क्या क्या चीज़े सीख रहे हो direct experience, देखिए मेरे को कुत्ते बहुत पसंद थे, dogs मुझे बहुत पसंद थे, फिर उसके बाद एक कुत्ते ने मुझे काट लिया, ठीक है फिर उसके बाद मेरे emotions निकलके है कि मेरे को rabies पसंद नहीं है मेरे को कुत्ते से कटवाना नहीं है फिर उसके बाद मेरा behavior affect होने लग गया जब भी कोई कुत्त आता था मैं उसको भगा देता था तो ये मेरा direct experience हो गया ठीक है, फिर socialization and cultural influences ये भी socialization भी आपको affect करेगी media और communication भी ठीक है ये सारी चीज़े हम कर चुक है personal values and belief system ठीक है, अब हम आ जाते हैं आपके syllabus में लिखा हुआ है कि आपको कुछ thinkers इंडिया के personalities इंडिया के कुछ important personalities और administrators, इन के बारे में थोड़ा थोड़ा पता होने चाहिए, अब देखे इन चीज़ों का ना तो कोई आदी है ना कोई अंत है तो जितना मुझे sufficient लगेगा उतना मैं कराने की कोशिश करता हूँ आप भी बहुत जादा इन चीज़ों के पीछे मत भागेगा यहां से पता नहीं कितने ही spiritualism के बीच में यह Morian Empire की establishment में चानक्या का बहुत important role था मात्मा गंदी जी की अगर बात की जाए तो इन्होंने truth और non-violence को core principle बनाया, इन्होंने कहा कि हर इंसान के अंदर ही भगवान exist करता है इन्होंने western culture को criticize किया और इंडिया के अंदर स्वराज लाने की बात कही थी ठीक है, यह society के अंदर social integration की बात करते थे, love की बात करते थे तब ही इन्होंने हरीजन्स के appointment के लिए काम किया स्वामी विवेकनंद की बात की जाए वैसे इसके अंदर कुछ भी ऐसा नहीं है जो पढ़ाने वाला है ठीक है एक बार ही आप इसको read कर लिजेगा कि जैसे आदी शंकराचारे ने अध्वैत वेदानता की बात की थी श्री कृष्णा ने righteousness और evil को uphold करने की और evil को destroy करने की बात कही थी ठीक है, यह सारी की सारी चीज़े थी मतब इसके अंदर कुछ भी पढ़ाने वाला नहीं, एक बार read करके चले चाहिएगा ethics के अंदर, एक काम मैं आपके लिए और कर देता हूँ, मैं एक और table बना के, telegram channel के उपर वो pdf भी डाल दूँगा, जिसके उपर एक बार ही नजर मार के चले जाना बहुत जादा उसके अंदर पढ़ने की जरुवत नहीं है क्योंकि कौन सा administrator पूछा जाए, कौन सा thinker पूछा जाए, personality पूछे जाए यह हमारे control के अंदर नहीं है ठीक है